जय हिंद साथियों, मैं आनंद चौहान आप सभी का हार्दिक स्वागत करता हूं आपके अपने YouTube channel teaching with Anand Chauhan में। उम्मीद करते हैं आप सभी लोग बढ़िया होंगे, ज़बरदस्त होंगे और भाई तैयारी भी आप लोगों की बहुत ही अच्छे तरीके से चल रही है भाई। और आप लोगों का भाई जिसका भी जैसा भी एग्ज़ाम गया हो यूपीपी का, अब भाई जो होना था वो हो गया है। आपका एग्ज़ाम अच्छा गया है तो अच्छी बात है, और जिसका नहीं भी गया है तो भाई आपके भी बहुत से एग्ज़ाम आने वाले हैं, तो भाई उसकी तैयारी में लग जाओ। जैसे कि भाई SSC GD का एग्ज़ाम आपका जनवरी में, तो आपके पास अभी 4 मंथ बाकी है, तो भाई 4 महीने अच्छे से तैयारी कर लो। अभी आपके पास बहुत से मौके ऐसे हैं जिनमें आप अभी मेहनत जितनी ज़्यादा कर सकते हो तो भाई कर लो, ठीक है भाई। चलिएगा तो भाई आज आपका मैथ में आपका एक नया चैप्टर है ratio and proportion, जो कि हमने कल स्टार्ट किया था, अनुपात और समानुपात। इसका दोस्तों पार्ट 1 हम लोगों ने कल कंप्लीट कर लिया था। हालांकि वो पार्ट 1 वाली जो क्लास है लगभग आधे घंटे लेट हुई थी, 5:30 बजे वो क्लास आपकी लेट हुई थी। तो यदि आप लोगों ने इस क्लास को नहीं देखा है तो भाई प्लेलिस्ट में जाकर उस वीडियो को आप लोग जरूर देख लीजिएगा। और आज हम आपसे ratio and proportion चैप्टर का दोस्तों पार्ट दूसरा लेकर आए हैं, और इसमें जो हम आपसे क्वेश्चन लेकर आए हैं लगभग 31 से लेकर 60 तक के क्वेश्चन हम आपके से डिस्कस करने वाले हैं। और जो कल की जो क्लास हुई थी हमारी, उसमें हमने आपको 1 से लेकर 30 तक के क्वेश्चन डिस्कस किए थे। आज अब वहीं से अपने क्लास को आगे बढ़ाते हुए क्वेश्चन नंबर 31 से क्वेश्चन नंबर 60 तक के क्वेश्चन डिस्कस करेंगे। हालांकि इसमें टोटल जो नंबर ऑफ क्वेश्चंस आपके इस चैप्टर में ratio and proportion चैप्टर के 80 क्वेश्चन दिए गए हैं, और बाकी के जो 20 क्वेश्चन शेष रह जाएंगे उन्हें हम कल की क्लास में कंप्लीट कर लेंगे, ठीक है। तो ratio and proportion वाला जो चैप्टर रहेगा ये हमारा क्लास का जो चैप्टर है ये कल कंप्लीट हो जाएगा, कल ये चैप्टर कंप्लीट हो जाएगा। इसके बाद एक नए चैप्टर में प्रवेश करेंगे। तो भाई सभी लोग क्लास में आ जाएंगे लाइव, और भाई सेशन को शेयर भी कर दो, ज़्यादा से ज़्यादा लोग क्लास में जुड़ सकें और अपनी तैयारी को, अपनी प्रैक्टिस को एक अच्छे तरीके से कर सकें। तो चलिएगा भाई, जैसा कि आप सभी को पता कि मैंने आपको बेसिक सारी चीज़ें बता दी थी कल की क्लास में, कि आपको जैसे पता था कि अनुपात क्या होता है, और मैंने आपको कल की क्लास में ये भी बताया था कि मध्यानुपाती का फॉर्मूला क्या होता है, तृतीयानुपाती का फॉर्मूला क्या होता है और चतुर्थ समानुपाती का फॉर्मूला क्या क्या होता है। भाई आपको सारी चीज़ें मैंने बता दी थी। तो वही क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर लग चुका है, क्वेश्चन नंबर 31। तो सभी लोग क्वेश्चन करने की कोशिश करेंगे और इसका आंसर जो भी होगा आप सभी साथी कमेंट करके हमें ज़रूर बताएंगे भाई, ठीक है। तो देखिएगा भाई क्वेश्चन को कैसे करना है सॉल्व। कह रहा है कि 7, 5 और 3 के चौथे समानुपाती, और हमें क्या पूछा, कह रहा है कि 7 और 13 का भाई तृतीय समानुपाती, यानी कि इन तीनों संख्याओं का हमें चतुर्थानुपाती निकालना है और 7 और 13 का तीसरा अनुपाती, तो उन दोनों के बीच का जो भी रेशियो होगा वो हमसे पूछा है। तो सबसे पहले क्या करेंगे भाई, हमें निकालना है 7, 5 और 3 का चतुर्था समानुपाती। चतुर्था समानुपाती का फॉर्मूला मैंने आपको कल बताया था क्या होता है भाई, BC upon ए। क्या होता है भाई? BC upon ए। ये किसका फॉर्मूला होता है? तो आप कहोगे सर ये होता है चतुर्था समानुपाती का। तो भाई निकालेंगे तो इसमें से ए किसका मान है, ए का मान हो गया 7, बी का मान 5 और सी का मान 3। तो भाई BC रखेंगे तो भाई बी का मान कितना दिया गया, तो आप कहोगे सर ये हो जाएगा 5, सी का मान कितना दिया गया है 3 और बटे में ए का मान कितना दिया गया है 7। तो ये कितना हो जाएगा, तो आप कहोगे सर तो ये तो हमारा आ गया है 15/7। तो ये 15/7 निकल के आया है दोस्तों, तो ये क्या निकल के आया है, तो आप कहोगे सर ये 7, 5 और 3 का चतुर्था समानुपाती निकल के आ गया। ठीक है भाई, अब आगे देखो क्या कह रहा है। आगे हमसे कहा है कि 7 और 13 का तृतीय समानुपाती। भाई तृतीय समानुपाती का फॉर्मूला मैंने आपको क्या बताया था, बी स्क्वायर अपॉन ए। भाई क्या बताया था, बी स्क्वायर अपॉन ए। ये किसका फॉर्मूला होता है, तो ये होता है तृतीय समानुपाती का। तो भाई यहाँ पे ए का मान कितना दिया गया है, 7 दिया गया है, बी का मान कितना दिया गया है, 13 दिया गया है। तो भाई रखेंगे तो आप कैसे रखोगे, तो आप कहोगे सर ये तो हो जाएगा 13 गुणे 13, 13 गुणे 13 यानी कि 13 का स्क्वायर और बटे में कितना आ जाएगा, इसको चाहो तो स्क्वायर ही लिख लो डायरेक्ट, कोई दिक्कत नहीं है। तो 13 का स्क्वायर बटे में ए कितना दिया गया, 7 दिया गया है। तो 13 का स्क्वायर कितना होता है मेरी शेर, आपको सर 169/7। अब भाई देखो मैंने इनका तीनों को दोनों का क्या निकाल लिया, चतुर्था समानुपाती और तृतीय समानुपाती। अब भाई इनके बीच का रेशियो निकालना है तो निकाल दो भाई, इनके बीच का रेशियो जो भी होगा वो निकल के आ जाएगा। तो ये कितना दिया गया आपको सर 15/7 दिया गया है। अनुपात कितना दिया गया भाई 169, अनुपात कितना दिया गया 7। नीचे भाई रेशियो कैसा है, समान है, तो भाई 7 से 7 ये कट जाएगा। तो यहाँ पे कितना बचा है 15, यहाँ पे कितना 169। जब ये कटेगा नहीं तो भाई यही हमारा आंसर आ जाएगा, कितना है 15 अनुपात 169। तो किस ऑप्शन में है आप कहोगे सर ऑप्शन नंबर ए में। तो इस क्वेश्चन का मेरे भाई क्या आंसर हो जाएगा, तो आप कहोगे सर इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा option number A. Option number A इस क्वेश्चन का बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। उम्मीद करते हैं समझ में आ गया होगा, आ गया होगा ना भाई समझ में। चलिएगा भाई आगे चलते अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 32। क्वेश्चन नंबर 32 भाई आपके सामने आ चुका है भाई, सभी लोग आंसर करेंगे। क्वेश्चन नंबर 32 का आंसर क्या हो जाएगा, यदि ए अनुपात बी का रेशियो इतना है और ए एवं बी का तीसरा समानुपात 343 है तो बी माइनस ए का मान ज्ञात कीजिए। भाई हमें बताना है दोस्तों बी माइनस ए का मान ज्ञात करना है। ठीक है भाई, चलिएगा करेंगे सॉल्व।
अब देखेंगे दोस्तों इस क्वेश्चन को कैसे करना है। देखो यहाँ पे हमें ए और बी का रेशियो दिया गया 2:7 और ए एवं बी का तीसरा समानुपाती आपको ऑलरेडी दे रखा है 343। भाई कितना दिया गया तीसरा समानुपात, भाई तीसरा समानुपात देखिएगा कितना दिया गया, तो आपको सर ये तो दिया गया हमें 343 दिया गया है, 343। क्लियर। चलिए यहाँ तक तो आप लोगों ने समझ लिया होगा कि तीसरा समानुपात 343 दिया है।
अब भाई तीसरा समानुपाती का फॉर्मूला भी मैंने आपको क्या बताया था, अभी फॉर्मूला जो होता है क्या होता है भाई, तीसरा समानुपात, भाई तृतीय समानुपाती 343 दिया, तो ये 343 क्या है, तृतीय समानुपात बराबर कितना होता है, तो ये होता है दोस्तों आपका बी स्क्वायर अपॉन ए। यही तो मैंने अभी आपको बताया था और कल भी बताया था, क्या होता है बी स्क्वायर अपॉन ए। अब यहाँ से आप देखेंगे तो ए और बी के मान भी ऑलरेडी आपको दिए गए, तो कितना दिया गया, ए का मान 2 है, बी का मान 7 दिया गया है। तो यहाँ से यदि बी स्क्वायर अपॉन ए है तो यहाँ से मैं बी स्क्वायर यदि बाहर ले लूँगा तो कितना आ जाएगा, तो आपको सर ये हो जाएगा बी स्क्वायर बराबर और ए की गुणा कर देंगे 343 में, तो ये कितना हो जाएगा 343 ए हो जाएगा। इतना समझ में आ गया। अब देखो भाई 343 ए आ गया। अब भाई जो फार्मूला था भाई बी स्क्वायर अपॉन ए, तो यहाँ से बी का मान कितना दिया गया, तो आपको सर बी का मान यहाँ पे हमें दिया गया 7। बी का मान कितना दिया गया मेरे भाई, आपको सर 7, और बी स्क्वायर करना है क्योंकि मैं यहाँ पे क्या है बी स्क्वायर है ना, तो यहाँ से क्या करेंगे भी, तो आपको सर यहाँ से हमें करना है बी स्क्वायर। तो बी का मान 7 है तो 7 का स्क्वायर कितना हो जाएगा, तो आपको सर ये हो जाएगा 49 हो जाएगा। कोई भी एक वेरिएबल मान लेंगे तो वेरिएबल मान लिया एक्स, क्या मान लिया एस, एक्स मानिए तो ये कितना हो जाएगा बी स्क्वायर, तो 7 का स्क्वायर 49 एक्स स्क्वायर हो जाएगा। एक वेरिएबल माना मैंने एक्स, तो ये कितना हो गया एक्स स्क्वायर हो गया, बराबर बराबर यहाँ पे कितना दिया भाई 343 दिया, तो लिख लेंगे 343। ए का मान कितना दिया गया इंटू है तो इंटू लगाएंगे, ए का मान कितना दिया है 2 दिया, तो यहाँ पे लिख लेंगे 2x हो जाएगा। एक वेरिएबल मान लेंगे x, ठीक है भाई 2x हो गया, क्लियर। अब भाई देखो यहाँ से कितना 49 एक्स स्क्वायर बराबर 343 गुणा कितना हो गया 2x। अब भाई देखो जो कट जाएगा तो उसको काट लेंगे भाई, 49 को काटेंगे तो 49 सत्ते कितना होता है आपको सर ये होता है 343, 49 सत्ते कितना होता है 343 होता है। तो ये कितना हो जाएगा 7 दूनी 14 एक्स, यानी कि एक्स स्क्वायर बराबर कितना हो जाएगा, तो एक्स स्क्वायर बराबर हो जाएगा 7 दूनी 14 एक्स। अब भाई यहाँ से देखो ध्यान से चीज़ों को समझना मेरे भाई, एक्स स्क्वायर बराबर आ गया 14 एक्स, यहाँ पे एक्स स्क्वायर है यहाँ पे है 14 एक्स, तो ये एक्स से ये एक स्क्वायर कट जाएगा, तो एक्स की वैल्यू क्या आ गई भाई, तो आपको सर एक्स बराबर आ गया 14, एक्स का मान कितना आ गया भाई, एक्स का मान आ गया 14। अब ये x का मान जो 14 आया है तो अब इस 14 का मान हम रखेंगे a अनुपात b के रेशियो में। तो भाई a का मान कितना है 2 है और 7, और b का मान कितना है 7 है। a का मान कितना दिया गया तो आपको सर a का मान 2 है और b का मान कितना है, तो a अनुपात b का रेशियो आ जाएगा 2 अनुपात 7। इसमें क्या करना है, इसी में इस 14 का गुणा कर देंगे तो कितना हो जाएगा, तो आपको सर 14 की गुणा इसमें कर देंगे और 14 की गुणा इसमें कर देंगे, क्योंकि x बराबर 14 आया तो 14 समान आया है तो इन दोनों का गुणा करेंगे तो ये कितना हो जाएगा, तो आपको सर ये तो हो जाएगा आपका 14 दूनी 28 हो जाएगा, ये 14 दूनी 28 हो जाएगा, 14 सत्ते हो जाएगा ये 98, 14 सत्ते क्या हो जाएगा दोस्तों, ये हो जाएगा 98। हमसे पूछा है b minus ए का मान, तो यहाँ से आपने देखा भाई हमारा a का मान निकल के आ गया 28, b का मान निकल के आ गया 98। तो हमें किसका निकालना था भाई, b minus ए का। तो भाई b का मान कितना दिया गया 98, माइनस कर देंगे, a का मान कितना दिया गया है तो आपको सर 28 दिया गया है, दोनों को माइनस कर देंगे, बराबर 8 में से 8 जाएगा 0, 9 में से 2 जाएगा 7, यानी कितना आ गया 70। तो इस क्वेश्चन का आंसर क्या हो जाएगा भाई, option number A 70 is the right answer.
तो इसका आंसर भाई कितना आ जाएगा, 70 आ जाएगा। उम्मीद करते हैं समझ में आ गया होगा। चलिएगा मेरे भाई अगला क्वेश्चन पे चलते हैं। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 33। क्वेश्चन नंबर 33 आपके सामने दिया गया भाई। क्वेश्चन नंबर 33 क्या कह रहा है, कह रहा है कि a plus B का मान दिया गया है 25, a minus B का मान दिया गया 7। तो बताइए a और b का मध्यानुपाती क्या होता है। भाई मध्यानुपाती का फॉर्मूला मैंने आपको कल ही बताया था कि मध्यानुपाती का फॉर्मूला क्या होता है मेरे शेर। तो आपको इसे मध्यानुपाती बराबर होता है under root A B, under root A B होता है। मैंने फॉर्मूला भी बताया था ये अंडर रूट ए बी क्यों होता है, कैसे होता है, ये यदि पार्ट 1 में आपको मैंने ऑलरेडी बता रखा है। ठीक है भाई, पार्ट 1 को देख लेना, समझ में आ जाएगा। ठीक है, चलिएगा। तो भाई ए प्लस बी का रेशियो आपको दे दिया गया है, ए प्लस बी का मान दिया गया है 25, ए माइनस बी का मान दिया 7। तो ए और बी का मध्यानुपाती निकालना है। ठीक है भाई, ए और बी का मध्यानुपाती हमें निकालना है। ठीक है, चलिएगा, बहुत बढ़िया, करते हैं सॉल्व इसको, करते हैं भाई इसको सॉल्व। तो भाई देखो, अब जब भी इस टाइप का क्वेश्चन आपके एग्जाम में आए कि ए प्लस बी का मान इतना है, अब यहाँ से देखो ए प्लस बी का मान आपको दिया गया है 25, हमें तो भी पहले तो ए का मान निकालना है और उसके बाद बी का मान निकालना है। यहाँ पे दिया गया ए माइनस बी का मान 7 है, तो कैसे निकालेंगे? जब भी आपके सामने इस प्रकार का सेम क्वेश्चन कभी भी एग्जाम में आ जाए तो आपको कैसे निकालना। भाई देखो, बड़ी सबसे पहले ए का मान निकालेंगे तो इसमें क्या करना होता है, जो आपकी संख्या है ए प्लस बी का मान कितना है 25 और ए माइनस बी का मान 7 है। तो यहाँ से हमें क्या करना भाई, ए का मान निकालने के लिए क्या करेंगे, दोनों को जोड़कर आधा कर देना है। कितना करना भाई, दोनों को जोड़कर, जैसे कि 25 और 7 को जोड़ा कितना हो जाएगा 32, 32 का आधा कितना हो जाएगा 16। तो यहाँ से क्या हो जाएगा, ये हमारा निकल के आ गया ए का मान। ठीक उसी प्रकार से बी का मान कैसे निकालेंगे, तो बी का मान क्या करना है, दोनों का अंतर करके उनका आधा कर देना है। तो 25 और 7 का अंतर कितना हो जाएगा, तो 25 और 7 का अंतर आ जाएगा आपका 18 आ जाएगा, और 18 का आधा कितना हो जाएगा तो 9 हो जाएगा। कितना हो जाएगा 9। तो यहाँ से क्या हुआ भाई, हमारा ए और बी का मान निकल के आ गया, ए का मान 16, बी का मान 9 आ गया। कोई दिक्कत भाई? अब आपको भी सर 16 9 आया कैसे, मैंने अभी जस्ट आपको बताया, देखो एक बार फिर से समझ लेता हूँ। ए प्लस बी का मान इतना दिया, तो ए का मान निकालने के लिए दोनों का जोड़ा 25 और 7, भाई 25 और 7 को जोड़ा कितना हो गया 32 हो गया, 32 का आधा कर दिया 16। उसी प्रकार से बी का मान निकालने के लिए इन दोनों का अंतर किया तो 25 माइनस का 7 करेंगे तो कितना है 18, 18 का आधा कर दिया 9। समझ गए ना भाई। अब लगा देंगे फॉर्मूला। फॉर्मूला क्या होता है, अंडर रूट ए बी। तो अंडर रूट ए का मान कितना है भाई 16 हो जाएगा, गुणे अंडर रूट बी का मान कितना दिया गया 9, तो अंडर रूट कितना आ जाएगा तो 16 निम्मा होता है भाई 144, और 144 वर्ग किसका होता है तो रूट हटा देंगे तो आपको सर ये होता है 12 का, ये किसका होता है 12 का स्क्वायर होता है। तो ऑप्शन नंबर सी इस क्वेश्चन का एकदम सही जवाब हो जाएगा मेरे भाई, option number C is the right answer, 12 आ जाएगा। बताओ भाई कोई दिक्कत इस क्वेश्चन को करने में भाई, कोई दिक्कत हुई इस क्वेश्चन को करने में? कोई दिक्कत नहीं, बस यहाँ से इतना समझना था कि 25 और 7 को जोड़ के आधा करना था और एक बार घटा के आधा करना था, बस समझ गए ना भाई। चलिए अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 34 कह रहा है कि यदि दो वर्गों के क्षेत्रफल का अनुपात, यदि दो वर्गों के क्षेत्रफल का अनुपात 4:9 है, तो उनकी संगत भुजाओं का अनुपात कितना होगा। हमसे पूछा है दोस्तों उनकी संगत भुजाओं का रेशियो पूछा गया, संगत भुजाओं का रेशियो क्या हो जाएगा। अब भाई देखो ऐसे क्वेश्चनों को कैसे करना भाई, संगत भुजाएं, ठीक है भाई। दो वर्गों का क्षेत्रफल का आपको रेशियो भी दे रखा है, कितना दिया गया भाई 4:9 दे रखा है, 4:9 रखा गया भाई। देखो दो वर्गों का क्षेत्रफल निकालने के लिए क्या करेंगे भाई, देखो वर्गों का क्षेत्रफल निकालने के लिए क्या करते हैं भाई, देखो भुजा का फार्मूला आप लोगों ने पढ़ा होगा, भुजा स्क्वायर होता है। क्या होता है भाई, भुजा का फार्मूला आप लोगों ने भुजा स्क्वायर पढ़ा होगा। तो दो वर्गों का पूछा है तो वर्ग के लिए क्या करेंगे भाई, आपका 4:9 का रेशियो दिया गया तो इसको लगा देंगे अंडर रूट, तो ये हो जाएगा 4 अनुपात कितना हो जाएगा अंडर रूट 9 हो जाएगा। लिख सकते हैं ना भाई वर्गों के निकालने के लिए। तो ये किसका वर्ग हो गया 4 हो जाएगा, आपको सर ये 2 का वर्ग है और 9 किसका भाई 3 का वर्ग है। तो हमें पूछा था संगत भुजा, तो भुजा बराबर कितना हो जाएगा, तो भुजा का रेशियो मैंने निकाला बच्चों कितना आ गया 2:3। तो भाई यही इस क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा। तो भाई 2:3 कहाँ पर है भाई, ऑप्शन नंबर सी में, ऑप्शन नंबर सी में है 2:3 इस क्वेश्चन का बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। समझ में आ गया भाई, बताओ। इसको चाहो तो आप बिना कॉपी पेन के भी कर सकते थे भाई। दो वर्गों के क्षेत्रफल का अनुपात पूछा था भाई, तो 4 हो जाएगा 2 का स्क्वायर, 3 9 हो जाएगा 3 का स्क्वायर, बस हो गया भाई, बस बिना कॉपी पेन के इसको कर सकते थे। समझ गए ना भाई। चलिएगा भाई अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 35 आपके सामने ये रहा, क्वेश्चन नंबर 35। अब ये भी क्वेश्चन दोस्तों बिल्कुल सेम है, जैसा कि मैंने अभी आपको क्वेश्चन नंबर 34 में क्या पूछा था, इसमें भुजा पूछी थी, भुजा पूछी थी, इसमें क्या पूछा है आयतन पूछा है। इसमें क्या पूछा है मेरे शेर आपको सर, इसमें हमसे पूछा आयतन का अनुपात क्या होगा। भाई देखो दो गोलों का पृष्ठीय क्षेत्रफल का रेशियो कितना दिया गया भाई आपको सर, पृष्ठीय क्षेत्रफल, क्षेत्रफल क्या होता है भाई, क्षेत्रफल होता है ए, क्षेत्रफल होता है ए बराबर कितना दिया गया भाई आपको सर, ये दिया गया 49, रेशियो कितना दिया गया भाई 25 दिया गया, 49 रेशियो 25 दिया गया, ठीक है भाई। हमें क्या निकालना भाई आयतन, आयतन निकालना है। तो यहाँ से भाई सबसे पहले क्या करेंगे भाई, इसकी भुजा निकालो। तो भुजा निकालने के लिए क्या करेंगे भाई, आयतन निकालने के लिए सबसे पहले भुजा निकालनी होगी। तो भुजा क्या होता है ए, तो यहाँ पर निकालेंगे भाई भुजा, भुजा बराबर क्या होता है भाई, इसमें क्या लग जाएगा अंडर रूट चढ़ा देंगे, तो अंडर रूट चढ़ा देंगे तो 49 किसका स्क्वायर हो जाएगा, तो आपको सर ये हो जाएगा 7 का, 25 किसका होता है भाई 5 का। तो ये रेशियो बन के आ गया 7 और अनुपात 5 का। आयतन निकालना है तो आयतन के निकालने के लिए क्या होता है भाई, आयतन निकालने के लिए क्या होता है भुजा का क्यूब करना पड़ता है। क्या करना पड़ता है, क्यूब करना पड़ता है। तो भाई भुजा यहाँ पे आपका दिया गया 7 और दिया गया 5, तो 7 का क्यूब कर देंगे भाई, भुजा का क्या करना होता है क्यूब करना होता है, तो भाई भुजा का कर देंगे क्यूब। आयतन निकालने के लिए क्यूब करते बस इतना याद रखो ए क्यूब होता है, ठीक है। तो ये कितना हो जाएगा भाई 7 का क्यूब कर देंगे तो 7 सत्ते 49 सत्ते कितना हो जाएगा तो 343 हो जाएगा, और 5 का क्यूब कितना हो जाएगा भाई 125 हो जाएगा। तो इस क्वेश्चन का आंसर भाई कितना आएगा 343 125 आएगा भाई, जो कि आपके ऑप्शन नंबर ए में दिया गया है। समझ गए ना मेरी बात को। तो option number A is the right answer हो जाएगा 343 अनुपात 125। नेक्स्ट क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन देखो मेरे भाई, क्वेश्चन नंबर 36। दो घनों के आयतन का रेशियो आपको दिया गया है, हमसे क्या पूछा भाई, दो घनों की भुजा का रेशियो पूछा गया है भाई। इस बार क्या पूछा भाई, इस बार भुजा का रेशियो पूछा है भाई।
भुजा का रेशियो, लेकिन ये है क्या, ये घनों का आयतन है भाई। किसका आयतन है, घनों का आयतन दिया गया है भाई। ये क्वेश्चन तो बिल्कुल बच्चों वाला क्वेश्चन है, देखते ही आ जाएगा। अभी मैंने आपको क्या बताया भाई, अभी जस्ट मैंने आपको बताया कि जो आयतन का अनुपात होता है वो क्यूब होता है। तो यहाँ पे कितना भी 64 है ना भाई, 64 है, तो भाई रूट निकालेंगे तो घनों का पूछा तो भाई घन निकाल लेंगे, बाहर आ जाएगा, तो ये भी आपका बाहर आ जाएगा, 3 हो जाएगा। तो ये कितना हो जाएगा, तो आपको इस तरह ये हो जाएगा 3, अंडर रूट कितना है 64 है, रेशियो कितना दिया गया अंडर रूट 3 बाहर आ जाएगा, तो ये कितना आ जाएगा आपका 343 आ जाएगा भाई। कितना आ जाएगा 343 हो जाएगा भाई। सभी को पता है 64 किसका क्यूब होता है, तो भाई आपको सर ये तो 4 चौको 16, 4 चौको 4 चौको 16 चौको 64, ये हो जाएगा 4 का होता है क्यूब। और 343 किसका होता है, तो 7 का क्यूब होता है। तो भाई किसका रेशियो आ गया भाई 4:7 आ गया भाई। किसका आ गया 4:7 आ गया, ऑप्शन नंबर बी। बताओ इस क्वेश्चन में भी कुछ भी था, बताओ इस क्वेश्चन करने में कुछ भी था भाई, कुछ भी नहीं था भाई। आपको बस पता होना चाहिए कि घनों का आयतन का अनुपात पूछा है, तो घनों का पूछा है तो भाई घन का मतलब क्या होता है क्यूब, तो भाई 3 आ गया बाहर तो ये 64 आ जाएगा, तो 64 किसका क्यूब होता है तो आपका हो गया 4 का, 343 किसका होता है 7 का। तो इन भुजाओं का रेशियो कितना आ जाएगा भाई 4:7। बात समझ में आ गई, क्योंकि भुजा निकालने के लिए क्या करते हैं भाई रूट चढ़ाना पड़ता है, तो रूट निकाल दिया भाई। अब यहाँ पर वर्गों का आयतन पूछ लेता तो भाई वर्ग होता, तो वर्ग होता तो ये 8 का हो जाता वर्ग, ठीक है। चलिएगा भाई आगे चलते अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 37। वर्ग के विकर्ण और उसकी भुजा का रेशियो क्या होगा जब उसकी भुजा 15 सेंटीमीटर हो। बहुत बढ़िया क्वेश्चन में पूछा है वर्ग, तो भाई ऐसा करेंगे सबसे पहले यहाँ पर एक वर्ग बना लेते हैं भाई। ये क्या हो गया, ये हो गया एक वर्ग। अब क्या पूछा भाई वर्ग का उसकी भुजा का अनुपात क्या होगा भाई। देखो वर्ग तो आप सभी लोग जानते हैं भाई, वर्ग में क्या होता है एक विकर्ण बताया है, तो कह रहे विकर्ण और उसकी भुजा मान लेते सपोज यहाँ से क्या हो गया, ये एक विकर्ण हो गया। विकर्ण ऐसा ही तो होता है भाई, ये क्या भाई ये हो गया एक विकर्ण हो गया आपका, ठीक है भाई। ये क्या भाई एक ये आपका विकर्ण हो गया, ठीक है। अब देखो चीज़ों, अब इस चीज़ों को ध्यान से समझना भाई। वर्ग की भुजाएं कैसी होती, बराबर होती है, तो चाहे आपकी भुजा ये वाली हो या ये हो, ये आपस में कैसी होगी, आमने सामने की भुजाएं कैसी होती भी बराबर होती हैं। वर्ग की आमने सामने की भुजाएं बराबर होती हैं। यदि मान लिया कि ये भुजा आपकी ए है तो ये भी ए ही होगी, ये भी ए होगी और ये भी होगी। वर्ग की भुजा का जो विकर्ण होता है, वर्ग का विकर्ण का जो होता है वो होता है आपका ए अंडर रूट 2 होता है, ये आपको याद रखना है। कितना होता है भाई, ए अंडर रूट 2 होता है। अब देखो आप कहोगे सर इसकी भुजा हमें दी गई 15 सेंटीमीटर, भाई ये तो आपको भटकाने के लिए दे दिया है कि आप लोग इसमें भुजा को 15 सेंटीमीटर कहीं ना कहीं रखेंगे तो आप जरूर गलत करोगे भाई, ये आपको भटकाने के लिए दिया गया, ठीक है भाई। भुजा आपको चाहे जितनी भी दे दी जाए हमें कोई मैटर नहीं करता है। हमसे पूछा उसकी भुजा का रेशियो, उसकी भुजा का रेशियो पूछा गया है तो उसका अनुपात क्या होगा, वर्ग और विकर्ण की उसकी भुजा का रेशियो। तो भाई यहाँ से विकर्ण का अनुपात कितना दिया गया, तो आपको सर विकर्ण का जो अनुपात दिया गया वो दिया गया आपका ए अंडर रूट 2 दिया गया है, बराबर ए अंडर रूट 2 अनुपात पूछा है ना तो अनुपात लगाएंगे भाई, बराबर नहीं आएगा, तो यहाँ पे आ जाएगा ए अंडर रूट 2। और यहाँ पर भाई इसकी वर्ग का
वर्ग की जो भुजाएं वो कैसी हैं, बराबर है, तो वर्ग की भुजा कितनी है, ए है, तो ए आ जाएगी भुजा, तो भुजा कितनी आ गई, ए। बात समझ में आ गई। वर्ग का विकर्ण कितना है, ए अंडर रूट 2 है, भुजा कितनी आ गई, ए। वर्ग का विकर्ण हमेशा याद रखना, जब आमने सामने की भुजाएं बराबर होती तो ये आ जाएगा ए अंडर रूट 2। भुजाएं कितनी है, बराबर है, तो सभी का मान कितना भाई, ए होगा, तो ए से ए कट जाएगा, तो यहाँ पे क्या बचेगा, कितनी बार कटेगा, ए एक एक बार कटेगा, तो ये आ जाएगा अंडर रूट 2 और रेशियो कितना आ जाएगा 1। तो इस क्वेश्चन का आंसर क्या होगा भाई, अंडर रूट 2:1, अंडर रूट 2:1 इस क्वेश्चन का बिल्कुल सही आंसर है भाई। Option number D is the right answer. भाई भुजा से कोई मतलब नहीं है, तो ऑप्शन नंबर डी इस क्वेश्चन का बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा, अंडर रूट 2 ratio 1। चलिएगा भाई अगले क्वेश्चन पे चलते हैं। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 38, यदि दो मात्राओं का योग उनके बीच के अंतर के 6 गुना के बराबर है तो दोनों मात्राओं का अनुपात क्या होगा भाई। बहुत अच्छा क्वेश्चन है भाई, भाई बहुत अच्छा क्वेश्चन है। 29 फरवरी 2024 को आया है एग्जाम में आपके। भाई ये क्वेश्चन तो भाई मेरे को आ गया भाई, इसका आंसर भाई मैं आपको बता दूं, बिल्कुल भाई आपको कुछ नहीं करना है, बिना कॉपी पेन के आंसर आ जाएगा भाई। मैंने जैसे बता दिया इसका आंसर अभी 7:5 बिल्कुल 100% क्लियर हो जाएगा। जानते हो कैसे मैंने कैसे किया, मैंने इसको किया ऑप्शन से भाई, बिना फॉर्मूले से इसको कर देने भाई सॉल्व ऑप्शन से कर दिया भाई, 7:5 आ गया भाई। आपको भी सर आपने कैसे कर दिया, आपने इसका तुक्का मार दिया, कभी तुक्का नहीं मारा भाई, सोच समझ के किया जैसा क्वेश्चन में बोला। देखो कैसे, दो मात्राओं का योग, दो मात्राओं का मतलब जानते हो, यहाँ पे जो अंक लिखे इनका योग उनके बीच के अंतर का 6 गुने के बराबर होना चाहिए भाई। ऑप्शन से करते हैं इसको, ऑप्शन से करते हैं। पहला ऑप्शन दिया गया आपका 5:2, यानी कि इन दोनों का योग पूछा तो इन दोनों का योग कर देंगे तो कितना आ गया 7। अब उनके बीच का अंतर कितना है भाई 3। अब आप बताओ 3 क्या 7 का 6 गुने के बराबर पूछा है तो क्या ये इसका 6 गुना है, क्या 3 का 6 गुना 7 होता है? तो आपको नहीं होता है, तो पहला ऑप्शन गलत हो जाएगा, पहला ऑप्शन गलत हो जाएगा। अब भाई 3:7 चेक कर लेते हैं भाई, इनके बीच का योग कितना है 10 है, अंतर कितने का आ जाएगा तो आपको सर 4 का, तो अंतर जब 4 का है तो क्या ये 4 का 6 गुना 10 होगा? तो आपको नहीं होगा, गलत हो जाएगा। 4:9 को चेक करेंगे तो 9 4 13 हो जाएगा, 9 में से 4 जाएगा 5, क्या 5 का 13 6 गुना है? तो आप कहोगे सर नहीं होगा, तो ये भी गलत हो जाएगा भाई। समझ गए ना मेरी बात को, ऑप्शन से बिल्कुल सरल हो जाएगा भाई, ऑप्शन से बिल्कुल सरल हो जाएगा। अब भाई देखो ऑप्शन नंबर बी को भाई 7 और 5, भाई 7 और 5 का योग करो कितना हो जाएगा तो आपको भी सर 12, इनके बीच का अंतर कितना आ जाएगा 2, क्या 2 का 6 गुना 12 होता है? तो आप कहोगे सर जी बिल्कुल इसका 6 गुना 12 ही होता है, तो यही इस क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा 7:5। भाई देखो ऑप्शन से कितनी जल्दी हो गया भाई, एक सेकंड में आंसर आ गया भाई। अब आपको यदि कंडीशन यदि ऑलरेडी जब आ जाएगी ना, प्रैक्टिस हो जाएगी, तो आप एग्जाम में बिना कॉपी पेन के ऐसे क्वेश्चनों को सॉल्व करोगे भाई। चलिएगा अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 39, क्वेश्चन number 39 आपके सामने ये रहा। अब देखिएगा मेरे भाई इस क्वेश्चन को कैसे करेंगे सॉल्व। कह रहा है कि चार संख्याओं का रेशियो दिया गया 7:5:3:2 के अनुपात में, इन संख्याओं का योग कितना है 68। भाई इनका टोटल योग करेंगे तो ये कितना हो जाएगा 7 5 हो जाएगा 12, 12 3 15, 15 2 17, यानी कि इनका टोटल योग आपने निकाला कितना आया 17। ये कह रहे हैं कि इन संख्याओं का योग कितना भी, इन संख्याओं का योग कितना भी 68, यानी कि 17 का बराबर किसका योग बता रहे 68 का है। जब 17 का योग 68 है तो 17 एकम 17 हो जाएगा, 17 चौको 68, 17 चौको कितना होता है भाई, 17 चौको 17 दूनी 34, 17 51, 17 चौको 68 होता है। तो भाई कितना गुना है, तो आपको सर ये तो आ गया इसका 4 गुना। हमसे पूछ रहा है कि पहली संख्या और चौथी संख्या, तो पहली संख्या क्या हो जाएगी मेरे शेर, आपको सर पहली संख्या हो जाएगी आपकी, इसमें से पहली संख्या 7 है और चौथी संख्या आपकी 2 है। तो भाई इनका योग का रेशियो कितना, तो इनके योग कितना होगा, तो भाई इनका योग करेंगे तो इनका योग कितना हो जाएगा भाई आपको सर 7 है और इसका योग कितना है 2, तो 7 प्लस का 2 कर देंगे तो कितना हो जाएगा, तो आपको सर 9 हो जाएगा। और इसका योग कितना आ गया भाई, तो आपको सर इसका योग जो आया है 9 आया है, तो हमें इसका भी 4 गुना करना पड़ेगा। तो भाई इसका भी क्या कर देंगे भाई, इसका भी 4 गुना कर देंगे तो कितना हो जाएगा, 9 चौको कितना हो जाएगा, तो आपको सर ये तो आ जाएगा 36। तो इस क्वेश्चन का आंसर भाई क्या आ जाएगा, ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल सही जवाब है, 36 इस क्वेश्चन का बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा। बताओ इस क्वेश्चन में कुछ भी था भाई, कुछ भी नहीं था, बिल्कुल एक सेकंड का क्वेश्चन था। यानी कि भी 4 संख्याओं का रेशियो दिया गया था आपसे, इनका योग पूछा तो भाई इसका योग किया तो 17, योग दिया था 68। जब 17 बराबर 68 आया तो 1 बराबर कितना हो जाएगा, 4 आ गया। जब 1 का रेशियो 4 दिया गया तो यहाँ पे 4 संख्याओं का अनुपात में से हमें पहली संख्या चौथी संख्या लेनी थी। पहली संख्या 7 और दूसरी चौथी संख्या 2, इनका योग करके इसका भी 4 गुना कर देने से आंसर आ जाएगा। तो 7 2 9 चौको 36 हो जाएगा। क्लियर। चलिएगा भाई अगला क्वेश्चन देखो, क्वेश्चन नंबर 40। दो संख्याओं का रेशियो 3:5 है, यदि इनका गुणनफल 3375 है तो दोनों संख्याओं का योग कितना है भाई, दोनों संख्याओं का योग। देखो भाई कह रहा है कि दो संख्याओं का रेशियो इतना दिया गया भाई, देखो रेशियो कितना दिया गया भाई आपको सर रेशियो तो हमें दिया गया 3:5, कितना दिया गया भाई 3:5, तो यहाँ पे लिखेंगे 3:5। और भाई इसको गुणनफल है 3375। भाई देखो 3 और 5 के साथ इसका एक वेरिएबल मान लेंगे, वेरिएबल मान लिया मैंने x, तो ये हो जाएगा 3x, अनुपात कितना दिया गया 5, तो इसका एक वेरिएबल मान लेंगे x, तो ये हो जाएगा 3x ratio 5x। ठीक है भाई, इनका गुणनफल, तो गुणनफल के लिए इनका गुणनफल करेंगे तो ये कितना हो जाएगा, तो आपको सर ये हो जाएगा 3x गुणा कितना हो जाएगा भाई 5x बराबर इनका गुणनफल कितना दिया गया भाई आपको सर 3375 दिया गया है, कितना दिया 3375 हमें दिया गया है। क्लियर, यहाँ तक की बात समझ में आ गई भाई। चलिए अब देखिएगा यहाँ पे है 3x into 5x, भाई इसको काटेंगे भाई, काटेंगे तो कितनी बार कटेगा, तो 5 से काट दो इसको भाई, 5 छक्का 30 हो जाएगा और ये कितना हो जाएगा आपका 5 छक्के 30 और बचेगा 3, 5 सत्ते 35 और 5 25 675। अब यहाँ से 3 से काटेंगे इसको तो 3 से कटेंगे कितनी बार, 3 दूनी 6, 3 दूनी 6 और 3 पचे 15, यानी 225। यहाँ पे क्या बचा, 1x ये बचा, 1x ये बचा, तो ये कितना हो गया भाई, ये हो जाएगा x² बराबर हो जाएगा 225। जब x² बराबर 225 है तो x बराबर कितना हो जाएगा, तो 225 किसका स्क्वायर होता है अभी 15 का होता है। तो यहाँ से हमारा x का मान आ गया, कितना आ गया मेरे भाई आपको सर x का मान आ गया 15।
x का मान कितना आ गया, तो आपको सर यहाँ से हमारा x का मान आ गया है 15। तो हमसे क्या पूछा भाई, इन दोनों संख्याओं का योग कितना होगा। तो भाई इन दोनों का योग कितना था भाई, आप कहोगे सर इनका योग था 3x और 5x माना तो ये टोटल कितना हो जाएगा, तो इनका यदि मैं टोटल योग कर दूंगा तो बराबर कितना हो जाएगा, 5 और 3 कितना हो जाएगा भाई, 8x हो जाएगा। इनका टोटल योग कितना आया भाई, आप कहोगे सर इनका टोटल योग आ जाएगा 8x आ जाएगा, 8x आ जाएगा। तो जब यहाँ पे टोटल योग कितना आ गया, 8x आ गया, तो ये कितना हो जाएगा, तो 8x में क्या करेंगे भाई, इसमें कितना दिया था इनका योग करने के लिए, तो इनका योग में कितना गुना किया, तो आपको सर 15 गुना किया है। तो इसका भी हमें क्या कर देना भाई, इसका भी हमें 15 गुना कर देंगे तो ये कितना हो जाएगा, तो 8x में गुणा कर देंगे तो ये कितना हो जाएगा, 15 अट्ठे 120। या मान के चलो यहाँ से भाई क्या करेंगे, 5 3 ये आपका 5x और 3x मान लो 8x हो गया, तो ये बराबर कितना हो जाएगा, तो 15 गुणे 8 कर देंगे तो कितना आ जाएगा, 15 अट्ठे 120, 15 अट्ठे 120। तो इस क्वेश्चन का आंसर भाई कितना होगा, ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल सही है, 120 इस क्वेश्चन का बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा। बताओ भाई बात समझ में आई या नहीं, बात समझ में आ गई, 120। चलिएगा अगला क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 41। दो संख्याओं का रेशियो 5:6 है, यदि इनका गुणनफल इतना है तो दोनों संख्याओं का योग कितना होगा। भाई सेम क्वेश्चन है मेरे भाई, सेम क्वेश्चन है भाई, कुछ नहीं करना है, जैसा अभी मैंने आपको क्वेश्चन नंबर 40 में बताया भाई वैसा ही आपको इस क्वेश्चन को भी कर लेना भाई, ठीक है भाई। कोई भी एक वेरिएबल मानेंगे भाई तो कितना हो जाएगा, तो आपको भी सर ये तो हो जाएगा 5x plus कितना हो जाएगा, गुणा कर दो भाई डायरेक्टली, डायरेक्ट गुणा कर देंगे भाई, ये कितना हो जाएगा 6x बराबर गुणनफल कितना दिया गया भाई 1920 दिया गया था, कितना दिया गया था 1920। भाई इसको काट दो, काट देंगे तो कितनी बार जाएगा, तो आपको सर ये तो कटेगा 6 से, तो ये हो जाएगा 6 3 18, 6 दूनी 12, 320 बार कटेगा। 5 से काटेंगे तो ये हो जाएगा 5 छक्का 30 और 5 चौको 20, तो ये कितना हो जाएगा, तो आपको सर ये हो जाएगा x² बराबर आ जाएगा 64 और x बराबर कितना आ जाएगा, तो आपको सर ये आ जाएगा x बराबर 8, x बराबर कितना आ जाएगा मेरे शेर 8 आ जाएगा। अब देखो हमसे क्या पूछा था, दोनों संख्याओं का योग, तो दोनों संख्याओं के योग कितना भी 5 और 6 कितना हो जाएगा भाई 11, वेरिएबल माना था x तो ये हो जाएगा 11x, कितना हो जाएगा 11x, तो भाई x की इसमें गुणा कर देंगे तो कितना हो जाएगा, तो आपको सर 11 गुणे 8 कर देंगे तो कितना आ जाएगा 11 अट्ठे 88, कितना आ जाएगा मेरे भाई, तो आपको सर 88 आ जाएगा, option number C, option number C इस क्वेश्चन का बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा भाई। तो 11x कितना होगा भाई, 11x में भी मान रख देंगे तो 11x बराबर कितना हो गया, तो x की वैल्यू कितनी आ गई थी 8, तो 8 रख देंगे, 11 अट्ठे 88 इस क्वेश्चन का बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा भाई। कोई दिक्कत हुई बताओ। अब यही क्वेश्चन 29 फरवरी 2024 को आया था और यही क्वेश्चन आपके 26 फरवरी को पूछ लिया था, यानी कि सेम टाइप था, बस ओनली डिजिट चेंज थी। चलिएगा अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 42। दो संख्याओं का रेशियो आपको दिया गया है कितना 3:1 है और इन संख्याओं के वर्गों का योग दिया गया 810 दिया गया है, तो इन संख्याओं का योग कितना होगा। 1 मार्च 2024 को दोस्तों आपके एग्जाम का आया हुआ क्वेश्चन है।
अब देखिएगा मेरे भाई इसमें क्या करना है भाई। देखो दो संख्याओं का रेशियो कितना दिया गया भाई 3:1। भाई इसके साथ में एक वेरिएबल मान लेंगे तो क्या हो जाएगा, वेरिएबल मान लिया 3x और आपका एक वेरिएबल मान लिया 1x। तो भाई ये कितना हो जाएगा, तो आपको सर 3x और ये एक वेरिएबल कितना माना था भाई मैंने, एक माना था 1x, और बराबर कितना हो जाएगा, बराबर में यहाँ पे देखो कितना है तो 3 और 1 कितना हो जाएगा भाई आपको। अब यहाँ से देखो ऐसा करो 3x अनुपात 1x दिया भाई, देखो इसका क्या करना था भाई, वर्गों का योग पूछा है तो वर्गों का योग कर देंगे भाई। तो इसका वर्गों का योग कितना हो जाएगा, तो इसका वर्ग करेंगे तो ये हो जाएगा आपका 3 का वर्ग हो जाएगा 9x square, कितना हो जाएगा मेरे भाई, तो आपको सर ये तो हो जाएगा 9x square plus योग का है ना वर्गों का योग, तो योग के लिए आ जाएगा प्लस 1x square, इसका हो जाएगा तो ये हो जाएगा x square हो जाएगा, कितना हो जाएगा x square. इनका टोटल योग कितना दिया गया, तो आपको सर इनका योग दिया गया 810 दिया गया। कितना दिया गया मेरे भाई, आपको सर इनका योग दिया गया 810। भाई इनका योग करेंगे तो 9x square plus x square बराबर कितना हो जाएगा, तो आपको सर ये हो जाएगा 10x square बराबर कितना आ जाएगा, तो आपको इधर बराबर में दिया 810। अब यहाँ से भाई देखो यहाँ से एक्स स्क्वायर कॉमन ले लेंगे तो बाहर आ जाएगा, तो ये आ जाएगा 10 गुणा में, तो ये आ जाएगा भाग में, तो 10 में भाग में आ जाएगा तो 0 से 0 ये कट जाएगा, तो एक्स स्क्वायर बराबर कितना आ जाएगा 81 आ जाएगा। जब एक्स स्क्वायर बराबर 81 है तो एक्स बराबर कितना आ जाएगा मेरे भाई, तो एक्स बराबर आ जाएगा 9। एक्स बराबर कितना आ जाएगा मेरे भाई, तो एक्स बराबर आ जाएगा 9। तो हमसे पूछा इन संख्याओं का योग कितना है, तो भाई आप ये बताओ तो इन टोटल दोनों संख्याओं का योग कितना आया था, तो ये आया था 3x plus x बराबर कितना हो जाएगा भाई 4x। भाई हमें x का मान कितना दिया है 9 दिया गया, तो ये कितना हो जाएगा 4 गुणे 9, 4 गुणे 9 बराबर कितना हो जाएगा, तो आपको सर ये तो आ जाएगा 36। तो भाई इस क्वेश्चन का आंसर क्या आएगा, 36 आ जाएगा। Option number A is the right answer. बताओ इस क्वेश्चन को समझने में कोई किसी को दिक्कत हुई हो तो बताओ भाई, बताओ इस क्वेश्चन में समझने में कोई दिक्कत हुई किसी को भाई बताओ। बिल्कुल आसान कर दिया ना भाई मैंने क्वेश्चन को। यदि क्वेश्चन समझ में आ गया तो भाई थम्स अप कर दो एक बार, और वीडियो को भाई जिन लोगों ने लाइक नहीं किया भाई लाइक भी कर दिया करो भाई। लाइक करने में आप लोग कंजूसी ना करो भाई, लाइक करने का किसी से कोई पैसा नहीं लगता है, समझ गए ना मेरी बात को। लाइक करने का कोई किसी से पैसा नहीं लगता, बस आप यदि लाइक कर देते हो वीडियो को तो एक अंदर से मुझे संतुष्टि मिल जाती है कि हाँ मैं जो कर रहा हूँ आपके लिए, जो निरंतर क्लास ला रहा हूँ, इसका भाई कुछ रिस्पॉन्स जो मिल रहा है भाई सही मिल रहा है। ये मोटिवेशन देता है हमें हमेशा आपको कुछ ना कुछ बेहतर करने के लिए, ठीक है ना। तो भाई वीडियो को लाइक जरूर कर दिया करो, और अपने जो भी फ्रेंड्स हों आपके जितने भी फ्रेंड सर्कल में जितने भी लोग तैयारी कर रहे हैं SSC GD की, भाई सभी के साथ वीडियो को शेयर भी कर दिया करो, ठीक है। तो वीडियो को शेयर जरूर किया करें भाई आप लोगों के भाई सपोर्ट के बिना दोस्तों हम आगे नहीं बढ़ पाएंगे। आप सभी जानते हो कि आप लोग इस परिवार के सदस्य हैं और आपके बिना हम अधूरे हो जाएंगे भाई, ठीक है। तो आप लोग अपना सपोर्ट और प्यार जितना ज़्यादा हो सके अपने बनाए रखेंगे भाई सभी लोग। चलिएगा भाई आगे चलते हैं, अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 43 आपके सामने ये रहा। सेम क्वेश्चन है मेरे भाई, सेम क्वेश्चन है। अब इस बार क्या था, दो संख्याएं दी गई थी और उसके वर्गों का योग दिया गया था। अब इस बार क्या है कि तीन संख्याओं का आपको अनुपात दिया गया है और इनके वर्गों का योग दिया है 1328 और इन तीनों संख्याओं में आपसे पूछा कि सबसे बड़ी संख्या का मान कितना होगा। देखो भाई करना कैसा भाई, तरीका सेम वही है भाई, ठीक है भाई। क्वेश्चन को देख के घबराना तो बिल्कुल नहीं भाई, मुस्कुराओ थोड़ा सा और क्वेश्चन को सॉल्व करो भाई, ठीक है, आंसर आएगा भाई, ठीक है। अच्छे मूड में हमेशा मैथ के क्वेश्चन को सॉल्व किया करो भाई। ये मत सोचो कि भाई क्वेश्चन तो बड़ा आ गया मेरे को आएगा नहीं। यदि आपने सोच लिया कि आपके अंदर डर हो गया तो भाई मैथ का क्वेश्चन आपको डरा देगा भाई, बिल्कुल भी डरना नहीं है भाई। देखो यहाँ पे कह रहा है कि 3:5:7 के वर्गों का योग, भाई सभी का वर्ग कर दो भाई। एक पहले सबसे क्या करेंगे, सबसे पहले इसका एक वेरिएबल मान लेंगे, तो वेरिएबल भाई कितना मान लेंगे, x मान लेंगे। तो ये कितना हो जाएगा 3x, 5x, कितना हो गया भाई 7 आ गया भाई। एक मैंने वेरिएबल मान लिया, कितना हो गया x हो गया, ठीक है भाई। वेरिएबल कुछ भी मान लो कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है, कोई भी वेरिएबल मान लो। अब कह रहा है कि इनके वर्गों का योग, भाई सभी का वर्गों का योग करेंगे तो इनके वर्गों का योग कितना होगा भाई, ये हो जाएगा 3 का 3 का वर्ग करेंगे तो ये हो जाएगा 9x square हो जाएगा भाई, 9x square हो जाएगा प्लस योग है ना योग, तो भाई योग करना कर रहे हैं तो प्लस कर देंगे, गुणनफल बोलता तो गुणा कर देते। 5 का वर्गों का योग करेंगे तो ये हो जाएगा 5 25x square हो जाएगा भाई, 25x square plus 7 का करेंगे तो ये कितना हो जाएगा भाई, तो आपको 7 का करेंगे तो ये हो जाएगा 7 7 49x square हो जाएगा भाई, कितना हो जाएगा 49x square बराबर इनका टोटल योग कितना दिया आपको सर 1328 दिया गया है। कितना दिया गया मेरे शेर आपको सर 1328 हमें दिया गया है, ठीक है। अब क्या करना भाई, इनको जोड़ देंगे तो ये कितना हो जाएगा 9 5 14, 14 9 कितना हो जाएगा 30 की 3, कैरी करेगा 2 2 2 4 2 6 2 8, ये आ जाएगा दोस्तों 83x square बराबर 83x square बराबर 1328 आ जाएगा। कितना आ गया मेरे भाई आपको सर ये आ गया 83x square बराबर 1328। तो यहाँ से भाई एक्स स्क्वायर बराबर कितना हो जाएगा, तो एक्स स्क्वायर बराबर करेंगे तो ये आ जाएगा 1328 बटे बटे में कितना आ जाएगा भाई, बटे में आ जाएगा 83, ये गुणा में तो नीचे आ जाएगा भाग में भाई। अब काटेंगे इसको, काटेंगे तो 83 से 1328 काटो, कितनी बार कटेगा भाई, कितनी बार कटेगा भाई, भाग देके भाई, भाग देके देख लेते भाई 1328 और ये कितना हो जाएगा डिवाइड बाई कितना दिया गया 83 भाई, भाग देंगे 83 एकम हो जाएगा भाई 83 8 ज़्यादा हो जाएगा तो 12 में से 3 जाएगा 9 और यहाँ पे कितना बचेगा आपका 2, तो 12 में से 8 जाएगा 4, ये कितना हो जाएगा 498। 83 एकम 83 और 83 3 त्रिका 9 और ये कितना हो जाएगा 6 3 18, 83 छिक्का कितना हो जाएगा भाई 6 3 18 की 8, कैरी करेगा 1 6 48 1 49 भाई 498, यानी कितनी बार गया 16 बार, ठीक है भाई। कितनी बार गया भाई, मैंने भाग दिया तो कितनी बार गया भाई 16 बार गया, यानी कि इसको जब काटेंगे तो कितनी बार कटेगा भाई आपको सर ये जाए, ये आपका कितनी बार कटेगा, तो आपको सर ये कटेगा 16 बार। कितनी बार कटेगा भाई 16 बार कटेगा। तो एक्स स्क्वायर बराबर 16, तो एक्स बराबर कितना आ जाएगा, तो आपको सर एक्स का मान आ गया 4।
जब x square बराबर 16 है तो x बराबर कितना हो जाएगा, 4 हो जाएगा। बताओ यहाँ तक की बात समझ में आई या नहीं? यहाँ तक की बात समझ में आ गई ना सभी को भाई। अब देखो आगे क्या करना भाई, हमसे क्या पूछा है क्वेश्चन में कि तीनों संख्याओं में से सबसे बड़ी संख्या कौन सी है। तो भाई सबसे बड़ी संख्या कौन सी थी भाई, 7 है। इसमें से देखो सबसे बड़ी संख्या कौन है भाई, 7x है। तो जब सबसे बड़ी संख्या क्या है भाई, 7x है, तो 7x बराबर x का मान मैंने कितना निकाला, 4, संख्या कितनी है 7 है, तो x का मान कितना है 4 है, तो 7 की गुणा 4 में कर देंगे कितना हो जाएगा, तो ये हो जाएगा 7 चौको कितना हो जाएगा भाई, 28 हो जाएगा। तो इस क्वेश्चन का आंसर भाई कितना आएगा, 28। इस क्वेश्चन का बिल्कुल सही जवाब है option number C is the right answer. बताओ भाई इस क्वेश्चन में कोई दिक्कत हुई हो तो बता देना मेरे भाई। यदि कोई भी क्वेश्चन किसी को समझ में ना आया हो तो भाई कमेंट करके आप लोग जरूर पूछ लेना भाई, जब भी मुझे समय मिलेगा तो आपको हम सॉल्यूशन जरूर बताएंगे भाई, ठीक है। तो चलिएगा भाई क्वेश्चन नंबर 43 सभी को समझ में आ गया होगा, और जिसको भी कम समझ में आया हो तो वीडियो को दोबारा से बैक करके देख लेना मेरे भाई, समझ में आ जाएगा। चलिएगा अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 44। 6:4:10 के अनुपात में तीन संख्या इस प्रकार से हैं और इनके वर्गों का योग कितना दिया गया है, 3800 है, तो बता 3800 के बराबर है, तो तीनों संख्याओं ज्ञात कीजिए भाई। इसमें क्या कहा है, इसमें आपसे बोल दिया कि तीनों संख्याओं को ज्ञात करने के लिए तीनों संख्याएं आपको निकालनी है। देखो भाई इस क्वेश्चन को कैसे करते हैं भाई, इस क्वेश्चन को मैं देखो तरीका मैं आपको बता दूं। यहाँ पे देखो रेशियो आपको दिया 6 4 10 का, ठीक है भाई। अब इसको चाहो तो भाई ऑप्शन से भी कर सकते हो, ऑप्शन से करोगे तो भाई एक सेकंड में आंसर आ जाएगा, एक सेकंड में। जानते हो कैसे, यानी कि इसको हम जब भी इसका गुणा करेंगे तो भाई वो समान समान संख्याओं में इसका गुणा करेंगे। जैसे कि 10 की गुणा मैंने 10 में 50 का देखो कितना गुना, 10 पना 50, 4 का 5 गुना 20 है, 4 पंचे 20, 6 का 5 गुना है भाई 6 पंचे 30, क्या हो रहा है भाई 5 गुना हो रहा है सभी में, तो ये तो भाई कैसा हो गया, बिल्कुल सही है। 10 का 4 गुना है हुआ है 40, तो 10 चौको 40, तो 4 का भी 4 गुना होना चाहिए, 4 चौको 16 होना चाहिए, ये 20 आया तो ये कैसा हो गया, गलत हो गया भाई। इसमें क्या है, सभी में 5 गुना हो रहा है, यदि 5 गुना हो रहा है, चाहे 4 गुना हो, चाहे जितने भी गुना हो, वो सभी में बराबर होना चाहिए, बराबर होना चाहिए। बात समझ में आ गई? वही तो पूछा कि 3800 के बराबर है तो बराबर होना चाहिए। अब जैसे 10 पना 50 है तो 4 पंचे 20, 6 पंचे यहाँ पे 30 आना चाहिए, यहाँ पे 40 आ गया तो ये भी गलत है। 10 पना 50, 4 पंचे 20 आना चाहिए यहाँ पे, ये भी गलत है, और 6 पंचे 30 यानी कि ये भी गलत है। तो भाई एक ही ऑप्शन है, ऑप्शन नंबर ए इस क्वेश्चन का बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा। तो एक तो ये तरीका था भाई आपको सेकंडों में सॉल्व करने का। अब भाई बाकी दूसरा तरीका क्या, अपना बेसिक तरीका, भाई अपना बेसिक तरीका भी कर सकते हो जो कि मैंने अभी आपको बताया, ठीक है। चलिएगा बेसिक तरीके से कर लेते हैं भाई। ये तो भाई था क्वेश्चन को जल्दी करने का एक अलग से तरीका। तो इसका आंसर भी कितना आया था, ए आया था, क्योंकि बराबर अंतर से कट रहा है कि 10 पना 50, 4 पंचे 20, 6 पंचे 30, सभी में भाई क्या है, सभी का 5 गुना हो रहा है। तो एक तो तरीका ये हो गया आपको, ठीक है। अब दूसरा तरीका आपका वही है बेसिक कॉन्सेप्ट, कह रहा है कि तीनों संख्याओं के वर्गों का योग। भाई एक वेरिएबल क्या माना 6x, तो 6 का स्क्वायर कर देंगे तो कितना हो जाएगा, तो आपको सर एक वेरिएबल x माना तो ये हो जाएगा 36x square.
प्लस कितना हो जाएगा, 4 का कर देंगे तो 4 चौको 16 एक्स स्क्वायर हो जाएगा भाई। 10 का कर देंगे तो 10 दाम 100 एक्स स्क्वायर हो जाएगा भाई। कितना हो जाएगा, 100 एक्स स्क्वायर। भाई दोस्तों बारिश बहुत ज़्यादा हो रही है हमारे यहाँ, बारिश रुकने का नाम नहीं ले रही है, तो हो सकता है आपको जो वीडियो आप देख रहे हैं उसके बैकग्राउंड में थोड़ी सी झमाझम की आवाज़ आ रही है, तो भाई बारिश की आवाज़ है, ठीक है भाई। अभी बारिश के चलते मैं वीडियो तो स्टॉप कर नहीं सकता हूँ, लेकिन क्या करूँ, थोड़ा सा यहाँ से आपको बारिश की आवाज़ ज़रूर आ रही होगी, तो थोड़ा सा मैनेज कर लेना भाई यदि ज़्यादा प्रॉब्लम हो रही हो, ठीक है भाई। तो ठीक है, तो इनके वर्गों का योग कितना है टोटल, तो आपको सर इनके टोटल वर्गों का योग कितना आ गया, 3800 आ गया है। कितना आया, 3800। तो इसके वर्गों का योग कितना हो गया भाई, 3800 आ गया, ठीक है भाई। अब इसका टोटल योग करेंगे तो टोटल योग कितना हो जाएगा मेरे भाई, तो भाई जोड़ दो इसको, 6 6 12, 12 की कितना आ जाएगा यहाँ पे आपको सर 2 आ जाएगा, 2 6, और यहाँ पे कितना बचेगा आपका 6 और 6 12 की 2, और यहाँ पे कितना बचेगा आपका 1, और 1 और 1 कितना हो जाएगा 2, और 3 कितना हो जाएगा 5, और यहाँ पे बचेगा 1, 152 एक्स स्क्वायर आ जाएगा। बराबर कितना दिया गया, बराबर में दिया गया 3800। क्लियर। एक्स स्क्वायर बराबर कितना हो जाएगा, तो एक्स स्क्वायर बराबर हो जाएगा 3800 बटे में कितना आ जाएगा 152। भाई काटेंगे इसको कितनी बार कटेगा भाई, भाई इसको काट देंगे तो कितनी बार जाएगा भाई, काटेंगे तो काटेंगे भाई 19 से काट देंगे तो ये कितनी बार कटेगा, 19 दूनी 38 हो जाएगा 200। 19 से काटेंगे तो 19 एकम 19 और 19 अट्ठे कितना होता है 8 ने 72 और 8 19 अट्ठे 152 होता है, तो कितनी बार किया 8 बार। 200 को काटेंगे तो ये कितनी बार कटेगा, 25 बार कटेगा, तो 25 अट्ठे 200। एक्स स्क्वायर बराबर 25, तो एक्स बराबर कितना आ जाएगा, तो एक्स बराबर आ गया 5। एक्स बराबर कितना आ गया मेरे भाई, 5 आ गया। तो भाई इसका मान भाई इसी रेशियो में रख देना, इसी रेशियो में इसका मान रख देना भाई 6 6 4 10 के रेशियो में। तो अनुपात कितना था भाई मेरे भाई, तो आपको जो अनुपात निकल के आया था वो कितना था भाई 6:4:10। अब जब x का मान मैं वेरिएबल x माना था तो x यहाँ पे भी आ जाएगा, x यहाँ पे, x यहाँ पे भी, तो ये सब में 5 की गुणा हो रही तो ये 5 की गुणा कर देंगे तो ये कितना हो जाएगा 6 पंचे कितना हो जाएगा भाई 5 के यहाँ पे 5 यहाँ पे भी हो रहा, 5 यहाँ पे भी हो रहा है, तो ये कितना हो जाएगा 6 पंचे 30, 5 चौको 20, और ये कितना हो जाएगा 10 पना 50। तो भाई कितना आया 30 20 50। तो कहाँ पे भाई ऑप्शन नंबर ए में, ऑप्शन नंबर ए में दिया भी 30 20 50, बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा। भाई बताओ कोई क्वेश्चन में दिक्कत हुई, बताओ इस क्वेश्चन को करने में किसी को कोई दिक्कत हुई? अब भाई एक तो तरीका ये था, दूसरा तरीका मैंने आपको स्टार्टिंग में बता दिया था, जो तरीका आसान लगे उस तरीके से आप कर सकते हो, ठीक है। चलिएगा भाई अगला क्वेश्चन है, कह रहा है कि तीन संख्याएं 4 5 6 के रेशियो में सबसे बड़ी और सबसे छोटी, सबसे बड़ी और सबसे छोटी संख्या का योग 6000 है, तो सबसे बड़ी और सबसे छोटी संख्या का अंतर आपसे पूछा है, अंतर पूछा है। भाई इस क्वेश्चन को भी सेकंडों में करेंगे, भी सेकंडों में देखते ही आंसर आएगा भाई, देखते ही। देखो क्वेश्चन को हमेशा जल्दबाजी में ना पढ़ो, ना पढ़ो भाई जल्दबाजी में बिल्कुल भी। कह रहा है कि तीन संख्याएं 4 5 6 हैं, तो इनमें से सबसे बड़ी संख्या और सबसे छोटी, भाई सबसे छोटी संख्या क्या है भाई 4 है, सबसे बड़ी संख्या क्या है, बड़ी संख्या आपकी 6 है। तो इनका योग भाई 4 और 6 का योग कितना होगा, तो आपको सर 4 प्लस 6 का योग कर देंगे तो कितना आ गया 10। वो कह रहा है कि नहीं इसका जो योग है ना वो कितना भी 6000 है, इसका योग कितना दे रहा है, वो कह रहा है कि 6000 है, इसका योग कितना दे रहा है 6000। जब 10 बराबर 6000 तो 0 से काट देंगे तो 1 बराबर कितना आ गया 600 आ गया, 1 बराबर कितना आ गया 600। अब कह रहा है तो सबसे बड़ी और सबसे छोटी संख्या का अंतर, यानी कि सबसे बड़ी संख्या कौन सी है भाई आपकी सबसे बड़ी संख्या 6 है, सबसे छोटी संख्या 4 है। तो भाई सबसे बड़ी संख्या और सबसे छोटी संख्या के बीच का अंतर, तो इनके बीच का अंतर कितना क्या आया, तो आपको सर अंतर है 2 का। जब 1 बराबर 600 है तो 2 बराबर कितना हो जाएगा, तो आपको सर 600 की गुणा कर देंगे 2 में, तो 6 दूनी कितना हो जाएगा आपको सर ये तो हो जाएगा 1200। तो भाई डायरेक्ट आ गया हमारा आंसर कितना आ गया भाई 1200 आ गया, option number D, option number D is the right answer. 1200 इस क्वेश्चन का मेरे शेर बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा। बताओ भाई कोई दिक्कत इस क्वेश्चन को लेकर? चलिएगा भाई अगले क्वेश्चन पे चलते हैं। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 46। भाई ये भी दोस्तों सेम क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर 45 की तरह जैसे किया वैसे ही कर देते हैं, इसको भी सॉल्व। देखे भाई कैसे करना, देखो ए बी सी का रेशियो, ए बी सी का रेशियो कितना दिया, तो आपको सर ए अनुपात बी अनुपात सी, इसका जो दोस्तों में रेशियो दिया गया वो कितना दिया गया भाई आपको सर 9 रेशियो 12 और रेशियो कितना दिया गया 16 दिया गया है। ठीक है भाई। अब कह रहा है कि इनका टोटल जो है वो कितना भी 7400 है, टोटल कितना दिया 7400, तो इनका टोटल आप निकालेंगे तो कितना हो जाएगा 9 12 16, तो 12 और 9 तो 16 और 12 कितना हो जाएगा 20, 8 28, 28 9 कितना हो जाएगा भाई 37, कितना हो जाएगा 37। आप कह रहे हैं इसका योग कितना 37, वो कह रहा है इसका योग 7400 है, तो 37 योग किसके बराबर है भाई, ये है आपके 7400 के बराबर। जब 37 बराबर 7400 के तो 1 बराबर कितना हो जाएगा, तो 37 दूनी कितना हो जाएगा, तो 1 बराबर आ जाएगा 200। 37 दूनी कितना होता है 74, जब 1 बराबर कितना आएगा मेरे से, जब 1 बराबर 200 है तो पूछा है कि बताइएगा कि इसमें बी का हिस्सा कितना, हमसे किसका पूछा बी का, तो भाई यहाँ से देखो बी का हिस्सा कितना है, तो बी का हिस्सा है 12। जब बी का हिस्सा कितना है 12, जब 1 बराबर 200 तो 12 बराबर कितना हो जाएगा, तो इसमें भी 200 की गुणा कर देंगे तो कितना हो जाएगा मेरे शेर, आप कहोगे सर ये हो जाएगा 12 दूनी 2400, कितना हो जाएगा मेरे भाई, तो आप कहोगे सर ये तो हो जाएगा हमारा 12 दूनी 2400। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या होगा भाई, ऑप्शन नंबर डी 2400 इस क्वेश्चन का बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा भाई। बताओ इस क्वेश्चन को करने में कोई दिक्कत हो तो बता देना भाई, कोई दिक्कत नहीं होगी भाई, इतने आसान कॉन्सेप्ट बता रहा हूँ ना, कोई फॉर्मूला रटना है ना कुछ। क्वेश्चन आएगा, क्वेश्चन को पढ़ेंगे, तुरंत आंसर करेंगे भाई। 2400 is the right answer, option number D. बताओ भाई समझ में आ गया तो भी लाइक कर देना इस भाई के लिए भाई, इतनी मेहनत करके आपके लिए भी वीडियो लाता हूँ तो प्लीज़ एक बार लाइक कर देना, शेयर कर देना, चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब भी कर लेना मेरे भाई।
चलिएगा अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 47 की ओर चलते हैं। कह रहा है कि 9900 को एक्स वाई जेड के बीच भाई सेम क्वेश्चन भाई, यदि मैं इस क्वेश्चन को करवाऊंगा भी नहीं तो भी आप इस क्वेश्चन को सेकंडों में कर लोगे भाई, सेकंडों में कर लोगे। सेम क्वेश्चन है 46 क्वेश्चन की तरह, जैसा अभी मैंने आपको ये 46 नंबर क्वेश्चन बताया सेम वैसा ही क्वेश्चन क्वेश्चन नंबर 47 है। चलिएगा भाई करके मैं आपको भी बता देता हूँ कैसे करना था, वही है तरीका। एक्स वाई और जेड, एक्स वाई जेड का रेशियो आपको कितना दिया गया मेरे भाई, आपको सर 7:12 अनुपात कितना दिया गया भाई, 14 दिया गया है। 7 12 14 के रेशियो में दिया गया है। तो अब क्या करना है भाई, इनका टोटल योग कितना क्या है, योग कितना दिया गया 12 7 होता है 19 और 19 और 14, यानी कि 12 और 14 जोड़ेंगे तो कितना हो जाएगा 20, 6 कितना हो जाएगा 26 और 26 और 7 कितना हो जाएगा 33। ये कितना आ गया भाई 33 आ गया। वो कह रहा है इसका योग जो है ना वो कितना भी 9900 है, कितना भी 9900 दिया गया है। आपका योग कितना है 3300। जब 3300 बराबर 9900 तो एक बराबर कितना हो जाएगा, तो 33 एकम 33, 33 तिया हो जाएगा 9900। तो एक बराबर कितना आ गया मेरी शेर, एक बराबर आ गया 300। हमसे पूछा कि y का हिस्सा कितना है, तो भाई y का हिस्सा तो 12 है। Y का हिस्सा मेरी शेर कितना दिया गया, तो आपको सर y का हिस्सा जो है वो 12 है। जब एक बराबर 3 है तो 12 बराबर कितना हो जाएगा, तो इसमें भी 3 की गुणा कर देंगे तो ये कितना हो जाएगा, तो आपको सर 12 तिहाई कितना हो जाएगा 3600। 12 तिहाई भाई कितना हो जाएगा, तो आपको सर 12 तिहाई हो जाएगा 3600। तो इस क्वेश्चन में y का हिस्सा कितना है मेरी शेर, आपको सर 3600 है। तो ऑप्शन नंबर ए इस क्वेश्चन का बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा, 3600 इस क्वेश्चन का एकदम सही जवाब हो जाएगा भाई। बताओ भाई क्वेश्चन समझ में आया या नहीं, बताओ मेरे शेर क्वेश्चन समझ में आया या नहीं। समझ में आ गया हो तो भाई लाइक कर दो भाई, समझ में आ जाए तो भाई वीडियो को लाइक कर देना। तो 3600 इस क्वेश्चन का एकदम सही जवाब हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, और यदि आपसे इसमें से z का यदि पूछ लेता कि z का हिस्सा कितना है, तो भी z में 3 का गुणा कर देंगे तो 14 तिया कितना हो जाएगा, 14 दूनी 28, 14 तिया 4200 हो जाएगा z का हिस्सा। अब यदि आपसे पूछे x का हिस्सा कितना है तो 7 तिया 2100, x का हिस्सा कितना आ जाएगा 2100। ठीक है भाई, निकाल सकते हो ना भाई। चलिएगा अगला क्वेश्चन लो। अगला क्वेश्चन 48 नंबर क्वेश्चन देखो क्या कह रहा है। 48 नंबर क्वेश्चन देखेंगे भाई क्या कह रहा है कि 70,000 रुपए को ए बी सी के बीच इस प्रकार बांटा जाता है कि ए अनुपात बी बराबर 2:3, बी और सी का रेशियो 4:5 है, तो ए का हिस्सा कितना है भाई, ए का हिस्सा कितना है। बेहद आसान क्वेश्चन है, बेहद आसान क्वेश्चन है भाई। रेशियो को आप लोगों ने यदि पार्ट 1 नहीं देखा उसको देख लो, कैसे हमें रेशियो को इकट्ठा करना होता है वो सारी चीज़ें मैंने आपको बताई है। तो सबसे पहले ए और बी का रेशियो निकालेंगे, ए बी सी तीनों का रेशियो। तो ये कितना हो जाएगा ए, तो ये कितना हो जाएगा मेरे शेर आपको सर ए अनुपात बी अनुपात सी। ए और बी का रेशियो कितना दिया गया, तो आपको सर ये तो हमें दिया गया 2:3। ये उसी तरीके से करेंगे जैसे कल किया था। बी और सी का रेशियो कितना भी 4:5, 4:5 है। यहाँ पे पास की संख्या 3 आ जाएगी, यहाँ पे पास की संख्या 4 आ जाएगी। तो यहाँ से क्या करेंगे, तीनों का रेशियो निकाल लेंगे। तीनों का रेशियो निकाल लेंगे तो 4 दूनी 8 हो जाएगा, 3 चौको 12 हो जाएगा और 3 पचे कितना हो जाएगा भाई 15 हो जाएगा। तो ये रेशियो कितना आ गया भाई 8 12 15 का रेशियो आ गया। अब ये हमसे क्या बोल रहा है मेरे शेर, ये हमसे कह रहा है कि इन सभी का योग कितना है भाई, 70,000 रुपये है। आपके हिसाब से इन तीनों का योग कितना हो रहा है, तो आपको अगर हमारे हिसाब से कितना हो रहा है तो 12 8 20 15 कितना हो जाएगा भाई, 35 हो रहा है। आपके अकॉर्डिंग कितना हो रहा है भाई, योग टोटल हो रहा है 3500। वो कह रहा है नहीं, जो योग है ना वो कितना है, 70,000 है, यानी 35 बराबर किसके है भाई, आप कहोगे सर कि 35 जो बराबर है यह है 70,000 के बराबर। किसके बराबर है मेरे शेर, आप कहोगे सर ये 70,000 के बराबर। तो एक बराबर कितना हो जाएगा, 35 एकम 35, 35 दूनी हो जाएगा 70, तो ये आप आ जाएगा एक बराबर है 2000 के। एक बराबर किसके है, तो आप कहोगे सर एक तो बराबर है ये 2000 के। एक किसके बराबर है मेरे भाई, तो आप कहोगे सर एक बराबर है 2000 के। एक बराबर जब 2000 के है तो हमसे पूछा कि एक का हिस्सा कितना है मेरे भाई, एक का हिस्सा पूछा है ना, तो जब एक बराबर है 2000 के तो एक का हिस्सा कितना है, तो आपको सर ए का हिस्सा तो 8000 है। जब ए का हिस्सा यहाँ पे आपने देखा कि ए का हिस्सा 8000 है, तब एक बराबर 2000 तो 8 बराबर कितना हो जाएगा, तो 2000 की इसमें गुणा कर देंगे तो कितना हो जाएगा, 8 दूनी हो जाएगा 16,000। तो भाई ए का हिस्सा कितना है मेरे भाई, तो आप कहोगे सर ए का हिस्सा हो जाएगा 16,000। Option number D is the right answer. अब मैं आपसे कहूँ कि बी का हिस्सा कितना है, तो 12 दूनी 24,000 हो जाएगा बी का हिस्सा। बी का हिस्सा जैसे मैं यहाँ से आपसे कहूँ इन सभी का हिस्सा निकालो, तो ए का हिस्सा कितना निकाला था मैंने 16,000, 16,000। अब 12 दूनी कितना हो जाएगा 24,000, तो बी का हिस्सा कितना हो जाएगा मेरे भाई 24,000 हो जाएगा। बी का हिस्सा 24। अब मैं सी का पूछूंगा तो 15 दूनी 30,000 हो जाएगा। 15 की गुणा 2000 में कर देंगे तो 15 दूनी कितना हो जाएगा भाई, सी का हिस्सा आ जाएगा 30,000 आ जाएगा। अब तीनों का टोटल हिस्सा पूछेगा तो तीनों को जोड़ देंगे भाई 70,000 आ जाएगा, जो कि हमें दिया गया था। समझ में आ गया ना मेरे भाई, कोई दिक्कत किसी को? तो यहाँ से भाई मैंने आपको तीनों का मान निकाल के बता दिया। अब जैसा एग्जामिनर पूछेगा आप वैसा निकाल सकते हो, कोई दिक्कत किसी को। चलिएगा अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 49। एक आदमी कुछ पेन 1/3 अनुपात 1/4 अनुपात 1/5 अनुपात 1/6 अनुपात ABCD के अनुपात में दिया गया है। चलिएगा भाई इसको करेंगे सॉल्व। अब देखो भाई ऐसे क्वेश्चन को कैसे करना है। यहाँ पे देखो चीज़ें बटे में लिखी, जब भी इस टाइप का क्वेश्चन है ऊपर अंश कैसे है भाई समान है, तो आपको क्या करना है, जो नीचे की जो संख्या दी गई है 3 4 5 6 बटे में जो संख्या लिखी है इनका भाई क्या कर लेंगे, इनका ले लेंगे एलसीएम। तो भाई इसका एलसीएम कितना आ जाएगा, तो आपको सर इसका जो एलसीएम लेंगे तो कितना आ जाएगा। एलसीएम एचसीएफ वाला चैप्टर मैंने आपको बताया कि एलसीएम कैसे लेते हैं, एचसीएफ क्या लेते हैं, एलसीएम क्या होता है, एचसीएफ क्या होता है, सारी चीज़ें बता चुका हूँ, वो सारी क्लासें हो चुकी, प्लेलिस्ट में पड़ी, देख लेना भाई, ठीक है। तो एलसीएम क्या होता है, बड़ी संख्या का गुणा करेंगे तो 6 दाम 60, भाई सभी से कट रहा है तो एलसीएम कितना आ गया भाई, एलसीएम आ जाएगा 60। एलसीएम कितना आ गया 60, भाई निकालेंगे तो यहाँ से हमें किसका रेशियो निकालना है, ए अनुपात बी अनुपात सी अनुपात डी का रेशियो निकालना है। तो भाई इसमें से ए का मान कितना है, 3 है, तो 3 को 60 में भाग देंगे, कितनी बार जाएगा 20 3 60, तो भाई यहाँ से इसका मान कितना आ जाएगा आपको सर ए का आ गया 20 अनुपात 4 से देंगे तो 15 चौको 60 हो जाएगा, अभी 15 बार जाएगा।
इसको भी 5 का 60 से करेंगे तो कितनी बार जाएगा, 12 पंचे 60 हो जाएगा 12 से, और 6 से काटेंगे तो ये 10 बार जाएगा, 6 दाम 60। कितना आ गया रेशियो, तो 20 अनुपात 15 रेशियो 12 रेशियो 10। हमसे पूछा कि आदमी के पास पेनों का न्यूनतम संख्या कितनी भाई, न्यूनतम संख्या पूछिए तभी सभी को जोड़ देंगे, सभी को जोड़ देंगे तो कितना हो जाएगा आपको सर 20 और 10 हो जाएगा 30, 30 10 40 10 50 और 5 2 55 और 7 57, तो कितना आ जाएगा भाई आप कहोगे सर इस तो आ गया 57। तो भाई पेनों की न्यूनतम संख्या कितनी है भाई आप कहोगे सर 57 है, तो इस क्वेश्चन का आंसर आ जाएगा ऑप्शन नंबर डी 57 इस क्वेश्चन का बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा। बताओ इस क्वेश्चन में कोई दिक्कत हुई? एक सेकंड का क्वेश्चन था भाई, हो गया सॉल्व। चलिएगा अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 50। सेम क्वेश्चन इसी प्रकार से करना है कि यदि आपके पास 644 रुपये हैं, इनके तीनों भागों का 1/2 अनुपात 2/3 अनुपात 3/4 में विभाजित किया जाए तो पहला भाग क्या है। देखो मेरे भाई इस क्वेश्चन को कैसे करना है। यहाँ पे देखो 644 इन तीनों भागों का ये क्या दिया गया, हमें योग दिया गया है। तीनों भागों का क्या दिया गया योग, 1 अनुपात 2 अनुपात 2 अनुपात 3 अनुपात 3 अनुपात 4 के रेशियो में। ठीक है भाई, ऐसा करो भाई इस सभी का क्या कर लेंगे, इसका ले लेंगे एलसीएम। इसका क्या करेंगे मेरे भाई आपको सर इसका ले लेंगे एलसीएम, किसका, इसका करेंगे एलसीएम, तो 2 3 4 का एलसीएम हो जाएगा 4 3 12, तो इसका एलसीएम कितना आ गया भाई, एलसीएम इसका आ जाएगा भाई 12, एलसीएम कितना आ जाएगा 12। तो यहाँ से भाई 1 2 3 है ना, तो इसको भाई मान लेंगे ए और बी सी, ए अनुपात बी अनुपात सी का रेशियो मान लेंगे, ए अनुपात बी अनुपात सी। अब भाई इनका मान लिखेंगे तो भाई इसका मान कितना है भाई 2 है, 2 से 12 में भाग देंगे 6 बार जाएगा, तो 6 की गुणा ऊपर में कर देंगे तो 6 एकम 6 हो जाएगा। कितना हो जाएगा भाई, तो ए का मान कितना आ गया 6, अनुपात लगा है तो अनुपात लगा देंगे भाई। ठीक है, अब आगे देखो 3 का भाग देंगे 12 में, तो एलसीएम कितनी बार गया 4 बार, 4 की गुणा ऊपर कर देंगे, हर अंश में कर देंगे तो 4 दूनी कितना हो जाएगा 8 हो जाएगा भाई, अनुपात है अनुपात लगाएंगे। 4 की भाग 12 में देंगे कितनी बार जाएगा 4 3 12, 3 की गुणा ऊपर वाली संख्या में 3 में करेंगे तो 3 त्रिका कितना हो जाएगा 9 हो जाएगा। तो इनका टोटल मान कितना आ गया 6 8 9। अब भाई इनका टोटल योग कितना है आपको सर इनका 8 6 14, 14 9 कितना हो जाएगा 23। इनका टोटल योग कितना है 23 है। वो कह रहा है नहीं, इनका जो टोटल योग है ना वो 644 है, यानी कि 23 किसके बराबर आ रहा है, कह रहा है कि 644 के बराबर है। जब 23 बराबर किसके है 644 के, तो एक का मान निकालेंगे भाई। तो एक का मान निकालने के लिए क्या करेंगे भाई, इसमें देंगे भाग, तो 23 एकम 23 होता है और 23 दूनी कितना हो जाएगा, तो 23 एकम 23, 23 दूनी होता है 46, 23 तिया 69 ज़्यादा हो जाएगा तो 23 दूनी 46 हो जाएगा भाई, 23 दूनी 46 हो जाएगा। अब यहाँ पे कितना शेष बचेगा, यहाँ पे आपका शेष बचेगा दोस्तों 38, तो ये हो जाएगा 384 और 26 और अट्ठे कितना होता है भाई 384 होता है, 26 अट्ठे कितना होता है 384, तो कितनी बार गया 28 बार। हमसे पूछा है तो बताइए पहला भाग कितना है, पहला भाग क्या भी, पहला भाग आपका कितना है दोस्तों 6 है। जब 1 बराबर 28 आया, जब 1 बराबर 28 है तो पहला भाग कितना है 6 है, तो इसमें 28 की गुणा कर देंगे तो कितना हो जाएगा भाई, तो ये हो जाएगा 6 48 की 8, कैरी करेगा 4, 6 दूनी 12, 4 कितना हो जाएगा 16, 168। ऑप्शन नंबर बी में दिया 168, यही इस क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा।
168 मेरे दोस्त इस क्वेश्चन का बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा। भाई सेम क्वेश्चन था, उम्मीद करते हैं समझ में आ गया होगा। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 51। क्वेश्चन नंबर 51। अब देखो मेरे भाई इस क्वेश्चन को कैसे करना है। देखो यहाँ पे 980 रुपये हैं और ए बी सी को इस प्रकार में विभाजित किया जाता है कि ए बी के हिस्से का 3/7 है, यानी कि ए बटे बी, यानी कि ए का मान कितना है भाई, ये तो हो जाएगा आपका ए का मान, ए का मान कितना आ गया भाई, ए का मान 3 है और बी का मान कितना दिया गया 7 है, यानी कि ए बटे 3, ए और बी का हिस्सा कितना है 3/7 है। तो यहाँ पर भी रेशियो निकालेंगे तो ये कितना हो जाएगा ए अनुपात बी, ए का हिस्सा कितना है 3 है तो बी का हिस्सा हो जाएगा 3:7। आगे कह रहा है कि सी जो है ना वो ए के हिस्से का 75% है। भाई 75% की फ्रैक्शन क्या होती है, तो आपको भी सर इसकी फ्रैक्शन निकालेंगे तो 75/100 हो जाएगा। कितना हो जाएगा 75/100, 25 तिया 75 हो जाएगा, 25 चौको 100, तो इसकी फ्रैक्शन कितनी आ गई 3/4। 3/4 में क्या है, 3 किसका हिस्सा है सी का, तो भी मान लिया कि सी आपका यहाँ पर बैठा देते हैं इसको, ठीक है भाई। तो सी का हिस्सा कितना आ गया, तो ये हो गया सी का हिस्सा, और 4 किसका आ गया ए का हिस्सा। तो इसका मतलब है कि सी का हिस्सा कितना आया, तो आपको सी का हिस्सा तो यहाँ से 3 आ गया, तो 3 आ गया। ए का जब सी का हिस्सा यहाँ पर भी 3 है तो सी का हिस्सा यहाँ पर भी 3 होगा, 3 होगा या नहीं, तो आपको जी बिल्कुल। ए का हिस्सा यहाँ पे कितना है भाई, ए का हिस्सा जब यहाँ पे 4 है, 4 आ गया, तो यहाँ पे क्या आएगा, तो जो संख्या पास में होगी वो आ जाएगी, तो यहाँ पे भी 4 आ जाएगा। क्लियर। अब भाई क्या करना भाई, इनका कर देंगे योग, इनका क्या कर देंगे गुणनफल, तो ये कितना हो जाएगा, तो सी का मान आ जाएगा 3 त्रिका कितना हो जाएगा 9, 3 चौको 12 और 4 सत्ते कितना हो जाएगा 28 हो जाएगा। हो गया ना भाई 28। अब कह रहा है कि इनका टोटल योग कितना है, तो योग टोटल कितना दिया गया था 980। आपका टोटल योग कितना हो रहा है भाई, तो टोटल योग इनका कितना हो रहा है 12 9 हो जाएगा 21 और 21 28 कितना हो जाएगा, ये हो जाएगा 49। कितना हो जाएगा 49। अब ये जो 49 इनका टोटल योग है ये बराबर किसके, तो ये बराबर है 980 के। किसके बराबर है, 980 के बराबर है। जब 49 बराबर है 980 के तो एक बराबर कितना हो जाएगा, तो 49 एकम 49 और 49 दूनी होता है 98, यानी कि एक बराबर आ गया 20, एक बराबर 20। तो हमसे पूछा कि सी का हिस्सा कितना है, तो भाई सी कहाँ पर है, सी ये है, सी का हिस्सा है कितना 9। जब एक बराबर 20 है तो 9 बराबर कितना हो जाएगा, तो 9 दूनी कितना हो जाएगा 18, यानी कि 180 हो जाएगा। कितना हो जाएगा मेरे भाई, तो आप कहोगे सर 180 हो जाएगा। Option number C is the right answer. Option number C इस क्वेश्चन का बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा। 9 दूनी कितना हो जाएगा 18, यानी कि 180 इस क्वेश्चन का बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा। क्लियर मेरे भाई, कोई दिक्कत इस क्वेश्चन को यहाँ तक समझने में भाई किसी को? चलिएगा अगला क्वेश्चन पे चलते हैं। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 52। ABCD में 5 2 4 3 का रेशियो है, तो यदि ए डी से 1000 रुपये अधिक प्राप्त करता है तो सी का हिस्सा कितना है? बिल्कुल आसान सा क्वेश्चन है, देखते ही आंसर आ जाएगा भाई आपका। देखो ABCD का रेशियो आपको दिया, तो कितना दिया भाई, ए अनुपात बी अनुपात सी अनुपात डी, इनका रेशियो दिया गया दोस्तों 5 2 4। ये तो क्वेश्चन ऐसे है कि बिना कॉपी पेन के भी कर सकते हो भाई, बिना कॉपी पेन के भी ऐसे क्वेश्चनों को कर सकते हो भाई। 5 2 4 और 3 का रेशियो कह रहा है कि यदि ए डी से 1000 रुपये अधिक है भाई, देखो ए डी से कितना अधिक है भाई, ए देखो कहाँ पर है भाई, ए देखो आपका यहाँ पर है, ए ये रहा और डी ये रहा। ए डी से 1000 रुपये अधिक बोल रहा है। आप कहोगे सर आपके हिसाब से कितना है, ये क्वेश्चन में तो बोला है कि ए डी से 1000 रुपये अधिक है। ए का कितना है, पांचवा हिस्सा है, डी का कितना है, तीसरा हिस्सा है। ए डी से कितना हिस्सा ज़्यादा है, तो आपको सर ए जो है ना वो डी से 5 में ए 3 है तो कितना हिस्सा ज़्यादा, 2 हिस्सा ज़्यादा है। वो कह रहा है नहीं ये तो 1000 अधिक है, आपके अकॉर्डिंग कितना आया, 2000, 2 अधिक आया। वो कह रहा है नहीं 1000 रुपये अधिक है, तो 2 बराबर किसके, 1000 के बराबर है। जब 2 बराबर 1000 के तो 1 बराबर किसके हो जाएगा, तो 1 बराबर आ जाएगा 500 के बराबर, यानी 2 पंचे 10, तो 1 बराबर कितना आ गया 500। अब पूछा है तो सी का हिस्सा कितना है, तो भाई ये बताओ सी का हिस्सा कितना है, तो सी का हिस्सा कितना है भाई 4 है। जब सी का हिस्सा 4 है तो क्या करेंगे भाई, इसका भी 5 गुना 500 का गुना कर देंगे तो 5 चौको कितना हो जाएगा 20, यानी कि 2000 आ जाएगा। कितना आ जाएगा मेरे भाई 2000। तो कहाँ पर है भाई 2000, ऑप्शन नंबर सी में। तो option number C is the right answer. तो सी का हिस्सा कितना है 2000 है। यदि डी का हिस्सा पूछ लेता तो 3 दूनी 6000 डी का हिस्सा हो जाता, बी का पूछता तो 2 दूनी 4000, ए का पूछता तो 2 पंचे 10,000 हो जाता। बात समझ में आ गई। तो क्या हो जाएगा इस क्वेश्चन का आंसर, ऑप्शन नंबर सी 2000 इस क्वेश्चन का बिल्कुल सही जवाब है। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 53। अभी जस्ट ऐसा ही क्वेश्चन थोड़ी देर पहले हमने इस क्वेश्चन को करवाया था, क्वेश्चन नंबर 53 को। भाई सेम क्वेश्चन है भाई, बिल्कुल भी अंतर नहीं है। अभी थोड़ी देर पहले ऐसा ही क्वेश्चन करा भाई, करेंगे सॉल्व। तो सबसे पहले ए बी सी का रेशियो निकालेंगे भाई। तो सबसे पहले क्या करेंगे, इसका तो एलसीएम निकालो भाई, 2 3 4 का क्या करना भाई एलसीएम, तो इसका निकालेंगे भाई एलसीएम। करो भाई एलसीएम, एलसीएम करेंगे तो कितना हो जाएगा, तो 4 दूनी 8 और 4 पंचे 20, तो भाई 3 से कटेगा नहीं, तो कितना हो जाएगा, तो आपको सर इसको कर देंगे 60 कर देंगे, ठीक है। 15 चौको 60, 20 तिया 60 और कितना 30 दूनी 60 हो जाएगा। चाहो तो इसका आप 60 भी ले सकते हैं, 12 कर लो भाई, 4 तिया 12, 3 चौको 12, 2 छक 12। एलसीएम कितना आ गया भाई आपको सर 12 आ गया। 2 छक्के कितना हो जाएगा 12 भाई। तो ए और बी 3 सी का रेशियो निकालना है, तो ए बी सी इनका एलसीएम कितना आ गया 12, तो 2 छक्के 12, 6 की गुणा 1 में करेंगे तो 6 एकम 6 हो जाएगा अनुपात 3 की गुणा 12 में भाग करेंगे तो 3 चौको 12, 4 दूनी कितना हो जाएगा भाई 8 हो जाएगा अनुपात 4 3 12, 3 त्रिका कितना हो जाएगा 9, तो 6 8 9 का रेशियो आ गया भाई। इनका टोटल योग कितना है भाई, टोटल योग कितना है भाई आपको सर इनका जो टोटल योग है ना वो कितना है 8 6 14 9 कितना हो जाएगा 23। टोटल योग कितना भाई इन सभी का, इनका सभी का टोटल योग कितना आ गया भाई 23 आ गया। आपके हिसाब से कितना 713, तो 23 बराबर किसके भाई 713 के बराबर है। जब 23 बराबर 713 के तो भाग देंगे तो कितनी बार जाएगा, तो 23 एकम 23, 23 तिया होता है 69, 23 तिया 69, 2 बचेगा 23 एकम 23। जब 1 बराबर कितना है 31, जब 1 बराबर 31 है तो सी का मान कितना है, तो भाई सी का मान कितना है, तो सी का मान कितना है भाई 9 है। सी का मान कितना है 9, जब 1 बराबर 31 है तो 9 बराबर कितना हो जाएगा, तो गुणा कर देंगे 31 की, तो कितना हो जाएगा, तो 9 एकम 9 और 9 तिया 27, तो आपको भी सर ये तो हो जाएगा
279। कितना हो जाएगा भाई? 279 हो जाएगा। ऑप्शन नंबर डी इस क्वेश्चन का बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा भाई, 279 is the right answer. Clear? चलिएगा भाई, सेम क्वेश्चन था, ऐसा भी क्वेश्चन करवाया भी था मैंने। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 54। यहाँ पे दिया कि ए और बी के पास 4655 रुपए हैं, यदि ए का 4/15, का का मतलब क्या होता है दोस्तों? गुणा होता है। का का मतलब क्या होता है? गुणा होता है। जहां पर भी का हो वहां पे गुणा करना है आपको, ठीक है भाई। ए का कितना है भाई? ए का 4/15, तो ये हो जाएगा 1 गुणा 4/15। ए का 4/15 तो 4/15 हो जाएगा, बराबर किसके है भाई? कह रहा है कि बराबर हो किसके? बी के। तो बराबर किसके है भाई? बी के है। तो बी का कितना है भाई? 2/5। भाई बी के 2/5 के बराबर है। भाई काट दो इसको, काटेंगे तो 5 से कटेगा कितनी बार? 5 3 15, 2 को काटेंगे तो 2 से कटेगा भाई, 2 बार कटेगा, 2 दूनी 4। तो यहाँ से भाई क्या आ गया? ए का मान कितना है यहाँ से 2 और बटे में कितना आ गया 3। यहाँ पे क्या बचेगा? बी। बी का यहाँ पे करेंगे तो ये आपका किस में आ जाएगा? गुणा में आ जाएगा। तो बी का मान आ जाएगा 2, ए का मान आ जाएगा 3। तो ये हो जाएगा दोस्तों आपका 2/3 बराबर कह सकते हैं बी बटे ए, बी बटे ए। आप चाहो तो इसको रेशियो में भी लिख सकते हैं, कैसे कि ए अनुपात बी, ए का मान कितना भी 3 हो जाएगा, बी का रेशियो कितना है 2, तो इसको हम ऐसे भी लिख सकते हैं 3:2 के रेशियो में, ठीक है भाई। अब भाई इसका टोटल योग कितना भी आपके हिसाब से टोटल योग कितना भी आपको इसका टोटल योग आया 5। वो कह रहा है कि नहीं इसका जो है ना ए और बी के पास टोटल कितने रुपए हैं आपके हिसाब से आया 5, और क्वेश्चन में कितना दिया भाई 4655। आप कह रहे हैं 5 रुपए हैं, वो कह रहे हैं नहीं टोटल है 4655, यानी कि 5 बराबर कितना दिया भाई 4655। जब 5 बराबर 4655 है तो एक की वैल्यू निकालेंगे तो काटेंगे तो 5 एकम 5 से काटेंगे तो कितनी बार जाएगा, तो ये हो जाएगा 5 निम 45, एक बचेगा 5 3 15, 5 एकम 5, तो एक बराबर कितना आया भाई 931। हमसे पूछा तब बी का मान कितना होगा। अब यहाँ से आप ये बताओ बी का मान कितना है, बी का मान कितना है, तो बी का मान तो यहाँ पे 2 है। जब बी का मान 2 है, जब 1 बराबर 931 है तो बी का मान निकालने के लिए क्या करेंगे भाई 931 में 2 की गुणा कर देंगे भाई, 931 गुणे 2 कर दो, आंसर आ जाएगा 2 एकम 2, 2 3 6 और 2 निम 18, यानी कि 1862। तो इस क्वेश्चन का भाई आंसर क्या आ जाएगा 1862, option number D is the right answer. क्योंकि ए का मान कितना था भाई 2 था, तो इसी में भाई 931 की गुणा कर देंगे, आंसर आ जाएगा। तो कितना आ गया भाई 1862, इस क्वेश्चन का बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा। कोई दिक्कत बताओ, कोई दिक्कत हुई इस क्वेश्चन में बताओ आगे। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 55, सेम क्वेश्चन है भाई। दोस्तों इस क्वेश्चन को करने से पहले इस क्वेश्चन को आपको एक बार ध्यान से चीज़ों को समझना है। देखो इस क्वेश्चन में एक थोड़ी सी त्रुटि दी गई है, जानते हो दोस्तों, इसमें थोड़ी सी एक गलती दी गई है। वो गलती क्या है अभी मैं आपको बताता हूँ।
इसमें दोस्तों एक क्वेश्चन में थोड़ी सी एक गलती है, वो गलती ये है कि यहाँ पे जो ए का हिस्सा है ना, यहाँ पे ए की जगह बी आएगा। यहाँ पर जो है ना ए है ना, यहाँ पे ए की जगह यहाँ पे दोस्तों आपका बी आएगा। क्या आएगा भाई, यहाँ पे आपका ए के स्थान पे बी आएगा और बी के यहाँ पे बी के जगह ए आएगा। यहाँ से आपको थोड़ा सा सुधार कर लेना भाई, ठीक है भाई, यहाँ से थोड़ा सा आपको सुधार कर लेना है भाई। ये आपका बुक में थोड़ा सा मिसप्रिंट दिया गया है, ठीक है, इसको सुधार कर लेना। तो यहाँ पे है आपका बी का हिस्सा और यहाँ पर है आपका ए का हिस्सा, बस इतना सा सुधार करना है, ठीक है भाई, इतना सा सुधार करना है कि बी के हिस्से का 1/3 और ए के हिस्से के बराबर है, ठीक है भाई। ये आपको यहाँ से थोड़ा सा सुधार कर लेना है बुक में भी, ठीक है भाई। यदि आपके पास बुक है तो भाई पेन से इसमें लिख लेना अलग से। अब भाई समझते हैं क्वेश्चन को। 39,000 रुपये हैं और ए और बी को इस क्रम में बांटा गया कि ए की बी के हिस्से का 1/3, बी के हिस्से का 1/3 ए के हिस्से के बराबर के बी का हिस्सा सी से 20% अधिक है। 20% की फ्रैक्शन क्या होती है, तो आपको सर 20/100, 20 चौको 80, 20 5 100, 20 चौको 20/100 हो जाएगी, 20 एकम 20, 20 5 100 हो जाएगी, यानी 1/5। जब 1/5 है तो अधिक है तो 5 का कितना हो जाएगा, 6/5 हो जाएगा। चलिएगा अभी करते हैं क्वेश्चन को सॉल्व। कह रहा है कि बी का हिस्सा है ना वो एक बी के हिस्से का 1/3, बी के हिस्से का 1/3 है ए का हिस्सा बराबर। तो यहाँ पे लिखेंगे भाई ये कितना हो जाएगा, तो आपको सर ये हो जाएगा ए बटे बी बराबर का कितना भाई 1/3, 1/3 हिस्सा है किसके, बी के हिस्से का 1/3, यानी कि बी का हिस्सा कितना है 3 है, ए का हिस्सा कितना है 1 है, ठीक है भाई। अब आगे कह रहा है कि बी का हिस्सा सी से 20% अधिक है, तो 20% की फ्रैक्शन क्या होती है 20/100 यानी कि 1/5। तो कितना अधिक है, तो 5 में से 1 अधिक है तो कितना हो जाएगा, तो बी बटे सी बराबर कितना हो जाएगा 5/6 हो जाएगा। कितना हो जाएगा भाई 5/6 हो जाएगा। तो ये 5/6 होगा, ये किसका हिस्सा होगा मेरे भाई, आप कहोगे सर ये हो जाएगा बी का हिस्सा है सी के, तो ये कितना हो जाएगा एक अधिक है तो ये हो जाएगा भाई 6/5। कितना हो जाएगा भाई 6/5 अधिक है। तो पूछा कि ए का हिस्सा कितना है, ए का हिस्सा कितना है। तो अब यहाँ से क्या करेंगे, ए बी सी तीनों का रेशियो निकालेंगे। तो ए बी सी तीनों का रेशियो क्या हो जाएगा भाई, यहाँ से क्या करना है तीनों का रेशियो निकालेंगे। तो ये हो जाएगा ए अनुपात बी अनुपात सी। सी का मान कितना है भाई यहाँ से 5 है, बी का मान कितना है भाई 6 है। तो यहाँ पे लिखेंगे बी का रेशियो हो जाएगा 6, सी का कितना आ गया 5। अब यहाँ पे बी का 6 है, यहाँ पे भी देखो आप कहोगे सर बी का 3 है, तो यहाँ पे बी का 6 है, यहाँ पे कितना है 3 है, तो कितना गुना हुआ, तो आपको सर 2 का गुना हुआ तो 3 दूनी 6 हो गया। जब 2 का गुना यहाँ पे किया तो 2 का गुना यहाँ पे भी हो जाएगा, तो 2 एकम 2, यानी कि ए का हिस्सा कितना आ गया 2। तो 2 अनुपात 6 अनुपात 5 आ गया। तो इनका टोटल योग कितना है भाई, तो टोटल योग कितना है इनका, तो 6 2 12, 6 2 8, 8 5 कितना हो जाएगा 13।
वो कह रहा है नहीं, इनका जो टोटल है ना वो कितना भी 39,000 है। तो 13 बराबर किसके भाई 39,000 के। जब 13 बराबर किसके 39,000 के, जब एक की वैल्यू कितनी हो जाएगी तो 13 एकम 13 और 13 तिया कितना हो जाएगा 39, यानी कि 3,000। जब एक का मान 3,000 है तो हमसे पूछा कि ए का हिस्सा कितना है, तो ए का हिस्सा कितना है मेरे भाई, तो आपको सर ए का हिस्सा तो 2 है, तो ये कितना हो जाएगा तो 3 की हज़ार की गुणा इसमें कर देंगे तो कितना हो जाएगा 3 दूनी 6, तो इसका आंसर भाई कितना आ जाएगा 6,000। तो ए का हिस्सा कितना हो जाएगा भाई 6,000 हो जाएगा। Option number C is the right answer. Option number C इस क्वेश्चन का बिल्कुल सही हो जाएगा। यदि बी का पूछता तो 6 3 3 6 18,000 हो जाएगा, सी का पूछेगा तो 15,000 हो जाएगा। क्लियर। तो हमसे किसका पूछा था ए का, तो ए का हिस्सा है 6,000। नेक्स्ट क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 56। कह रहा है कि 936 रुपये को PQR में गलती से 1/2, 1/3, 1/4 के रेशियो के बजाय 2, 3, 4 के अनुपात में विभाजित कर दिया, तो वितरण में आर का लाभ क्या है। सबसे पहले क्या करो, ये गलती वाला क्वेश्चन है तो सबसे पहले गलत वाला निकालेंगे, इसके बाद सही वाला, और उसमें जो भी आर का लाभ हुआ होगा उसको हम निकाल लेंगे। कैसे, देखो भाई PQR का गलती से कितना हो गया भाई, गलती से हो गया, तो गलती का यानी कि क्रॉस, यानी कि यहाँ से गलत वाला निकाल लेंगे। तो PQR, तो PQR का भाई यहाँ से क्या करेंगे, गलत वाला पहले निकालेंगे। तो इसमें देखो भाई 2 3 4 का एलसीएम कितना आ जाएगा 12 आ जाएगा, तो 2 छक्के 12 तो 6 एकम 6 हो जाएगा, अनुपात 3 चौको 12 4 एकम 4 हो जाएगा, अनुपात 4 3 12 3 एकम 3, तो इसका रेशियो कितना है 6 4 3, 6 4 3 का रेशियो आ गया। इनका टोटल योग कितना है भाई, आपको सर इनका टोटल योग कितना है 6 4 10 3 कितना आ गया भाई 13। अब 13 बराबर किसके, तो आपको सर 936 के बराबर आ रहा है, तो 13 किसके बराबर है 936 के, तो एक बराबर कितना हो जाएगा, इसको काट देंगे तो कितनी बार कटेगा, तो 13 एकम 13, और ये कितनी बार जाएगा 13 13 पचे 65, 13 6 78, 13 सत्ते हो जाएगा 91, कितना बचेगा 91, यानी 7 बार गया, बचेगा 2, 13 दूनी 26, तो इसका मान कितना है तो 1 बराबर 72। अब निकालेंगे भाई, अब कह रहा है कि इसके बजाय 2:3 के 4 के अनुपात में विभाजित कर दिया। अब यहाँ से भाई क्या करेंगे भाई, सही वाला निकालेंगे, तो सही वाले में क्या निकालेंगे भाई, P और Q का R का रेशियो कितना दिया गया है 2 3 4, भाई 2:3:4 का रेशियो दिया गया था। ठीक है भाई। अब पूछा कि वितरण में आर का लाभ कितना भाई, यहाँ से पहले इसका भी अभी इसको पूरा कर लो भाई। वितरण में आर का मान कितना है 3 है, 1 बराबर 72, तो 3 बराबर कितना हो जाएगा भाई, तो इसी 3 में 72 की गुणा कर देंगे तो कितना हो जाएगा, तो ये हो जाएगा 3 दूनी 6 और 3 सत्ते 21, यानी कि 216 हो गया। अब इसका निकालेंगे सही वाले का, ठीक है, सही वाले का निकालेंगे तो इसका टोटल योग कितना है, तो 4 3 7 2 9, 9 बराबर किसके है 936 के, 9 बराबर किसके 936 के, तो एक की वैल्यू कितनी हो जाएगी 9 एकम 9, और ये कितना हो जाएगा 9 चौको 36, यानी कि 104 आ जाएगा। जब यहाँ से निकालेंगे आर का कितना भाई, आर का 4 है, जब 1 बराबर 104 तो 4 बराबर कितना हो जाएगा, तो 104 की इसमें क्या कर देंगे भाई, गुणा कर देंगे भाई। 104 की गुणा कर देंगे तो कितना हो जाएगा, तो 4 चौको 16 की 6, कैरी करेगा 1, तो यहाँ पे 1 4 दूनी कितना आ जाएगा 8, कितना आ जाएगा भाई 4 दूनी 8, यहाँ पे कितना आएगा 4 चौको 16 की 6, कैरी करेगा 1, 4 एकम 4, तो यहाँ पे भाई कितना आएगा 4 आएगा यहाँ पे, ठीक है भाई, यहाँ पे कितना आएगा 4 आ जाएगा, तो ये कितना हो जाएगा भाई 416। अब हमसे पूछा तो इसमें आर का लाभ कितना है, पहले गलत में कितना लाभ हुआ था भाई, पहले देखो आर का कितना था, पहले आर का था कितना 216, अब कितना हो गया 416, तो कितने का लाभ हुआ है, तो भाई दोनों को माइनस करेंगे तो आपको सर इनके दोनों के बीच 200 का लाभ हुआ है। कितने का लाभ हुआ है आप कहोगे सर 200 का लाभ हुआ है, तो ऑप्शन नंबर 20 क्वेश्चन का बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा। तो वितरण में आर का लाभ कितना है 200, यानी कि गलती से उसको हुआ था 216, जबकि उसका सही था कितना, सही था उसका 416, तो भाई 216 में से 416 के बीच का अंतर कितने का है, तो आप कहोगे सर 200 का। तो आर को वितरण में लाभ कितना मिला है 200 रुपये का। क्लियर, उम्मीद करते हैं बात समझ में आ गई होगी आप लोगों को। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 57 ये रहा। देखो क्वेश्चन कह रहा है कि एक बैग में 216 रुपए हैं, क्रमशः 2 और 3 4 के अनुपात में है। 1 रुपये 50 पैसे और 25 पैसे के सिक्के हैं, जिसमें से 25 पैसे के सिक्कों की संख्या आपको बतानी है। भाई देखो 2 3 4 का रेशियो दिया गया है, ठीक है भाई, किस किस के सिक्के हैं, तो आपको सर एक तो सिक्का हो गया 1 रुपये का, 1 रुपये का सिक्का है, और इसके बाद क्या कह रहा है 50 पैसे के सिक्के हैं भाई, किसके भाई 50 पैसे के सिक्के हो गए, और आपके 25 पैसे के सिक्के हो गए, किसके हो गए भाई 25 पैसे के सिक्के हो गए। तो पूछा है कि इनका जो रेशियो वो कितना दिया गया है, आपका दिया गया 2 3 4, 2 3 4 के रेशियो में दिया गया। तो ये आपके क्या भी सिक्के हैं, तो यहाँ से भी क्या करेंगे, यहाँ से निकालेंगे सबसे पहले सिक्के, सिक्कों का रेशियो कितना भी सिक्के, सिक्के आपके किस रेशियो में 2 अनुपात 3 अनुपात और 4 अनुपात के रेशियो में है। अब ये आप बताओ, ये आपके सिक्के हैं 2 3 4। अब ये आप बताओ, अब इसका हम मूल्य निकालेंगे कि 2 रुपए के कितने सिक्के हैं, 3 पैसे के कितने, 3 50 पैसे के कितने सिक्के हैं, तो इनका टोटल मूल्य बनाएंगे कितना होगा। तो इसका टोटल मूल्य निकालेंगे तो मूल्य कितना हो जाएगा भाई, देखो मूल्य कितना हो जाएगा, हमें टोटल मूल्य कितना दिया गया है 216। आपके हिसाब से टोटल मूल्य कितना हो जाएगा, 1 रुपये के यदि 2 सिक्के हैं तो कितने रुपए हो जाएंगे, तो आपको सर ये हो जाएंगे 2 रुपये, ये कितने हो जाएंगे भाई 2 रुपये हो जाएंगे, हो जाएंगे कि नहीं आपको जी बिल्कुल। अब भाई 50 पैसे के 3 सिक्के हैं तो 50 पैसा प्लस 50 पैसा 1 रुपये बनता है, 100 पैसे का 1 रुपये बनता है, और प्लस 50 पैसे तो कितने हो जाएंगे, तो आपको सर मेरे पास बन जाएंगे 1.5 रुपये, 1.5 रुपये बन जाएंगे। 25 पैसे के यदि आपके पास 4 सिक्के हैं तो 25 चौको होता है 100, या 100 पैसे बराबर यानी कि 1 रुपये के बराबर हो जाएगा। तो ये कितना आ गया भाई 1 रुपये, तो यहाँ पे भाई कितना आ गया 1 बराबर, ठीक है भाई। आपके पास टोटल रुपए हैं कितने भाई, सभी को जोड़ देंगे, सभी को जोड़ देंगे तो आपके पास टोटल रुपए कितने हैं भाई, तो 2 रुपये ये, 3 रुपये ये, 4 ये, यानी कि आपके पास टोटल जो पैसे हैं वो कितने 4.5 4.5 रुपये है टोटल मूल्य। आपके हिसाब से तो आया 4.5 रुपये मूल्य, वो कह रहा है नहीं, इसका जो टोटल मूल्य है ना वो कितना है 216 रुपये। कितना है 216 रुपये, यानी कि 4.5 रुपये का मूल्य बराबर किसके 216 के। तो भाई क्या करेंगे, इसमें देंगे भाग, तो ये हो जाएगा 216 बटे में कितना आ जाएगा 4.5। यहाँ से क्या करना है, दशमलव हटाएंगे तो ऊपर एक जीरो आ जाएगा, भाग करेंगे तो काटेंगे 5 से, तो 5 निम्मा हो जाएगा 45, 5 चौको हो जाएगा ये आपका 20, 5 तिया 15, 5 दूनी 10, 432। 9 से काटेंगे तो कितनी बार जाएगा, ये काटेंगे 9 पना 45 ज़्यादा हो जाएगा, तो ये जाएगा 9 चौको 36, 9 चौको 36, और यहाँ पे कितना बचेगा 36, और आपका कितना है आपका 4, 40 3 7 और 9 अट्ठे हो जाएगा 72, यानी कि 48। तो यहाँ से एक बराबर कितना आ गया भाई, एक की वैल्यू आ गई 48। जब एक की वैल्यू 48 आ गई तो हमसे पूछा था कि 25 पैसों के सिक्कों की संख्या कितनी है। तो आप ये बताओ कि 25 पैसों के सिक्कों की संख्या है कितनी, तो भाई 25 पैसों की जो सिक्कों की संख्या है वो तो है 4। कितनी है 4। जब एक बराबर आपका 48 है तो 4 बराबर भाई इसमें 48 की गुणा कर देंगे, आंसर आ जाएगा। तो 48 की गुणा इसमें करेंगे तो 4 अट्ठे 32 की 2, कैरी करेगा 3, 4 चौको 16, 3 कितना हो जाएगा 19, यानी कि 192। तो इसका आंसर कितना आएगा मेरे भाई 192, ऑप्शन नंबर सी। तो 25 पैसों की संख्या कितनी है भाई 192। इस क्वेश्चन का बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा option number C is the right answer. समझ में आ गया हो तो आगे चलते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। क्वेश्चन नंबर दिया गया 58। सेम क्वेश्चन इसी तरीके से इसको भी करना भाई, देखो करते हैं सॉल्व। इस क्वेश्चन में क्या कह रहा है कि 615 सिक्के, इस बार क्या है 615 सिक्के हैं, जिसमें से कह रहा है कि 1 रुपये 1 रुपये है और आपका 50 पैसे हैं, 1 रुपये 50 पैसे और आपका 25 पैसे के सिक्के इसमें शामिल है। ठीक है भाई, इस बार थोड़ा सा क्वेश्चन को पलट दिया है एग्जामिनर ने। उनके मूलतः क्रमशः कितना है भाई, आपके जो मूल्य हैं भाई, इनके हमें मूल्य ऑलरेडी यहाँ पे दे दिए गए हैं। ठीक है भाई, मूल्य दे दिए गए, यहाँ पे लिख लेते हैं सिक्के। ठीक है भाई, सिक्कों की यहाँ इस बार आपको सिक्के संख्या निकालनी। उस बार क्या था, सिक्के दे दिए गए थे, हमने मूल्य निकाला था। इस बार मूल्य का रेशियो दिया है इन्होंने 3 और अनुपात कितना है भाई 5, अनुपात कितना दिया गया 7। ठीक है भाई, जब तीन मूल्य के सिक्के होंगे तो सिक्के कितने हो जाएंगे, तो 3 एकम 3, जब 1 रुपए के 3 सिक्के हैं तो कितना हो जाएंगे, तो भाई सिक्के की संख्या हो जाएगी 3। तो भाई यहाँ पे सिक्के कितने हो गए 3 हो गए। 50 पैसे के भाई आपके कितने भाई मूल्य के 5 हैं तो कितना हो जाएगा, तो आपको सर ये हो जाएंगे 10 पना 50, यानी कि 10 सिक्के हो जाएंगे भाई। जब 10 सिक्के होंगे तो आपके पास 50-50 पैसे के 10 सिक्के का मतलब है 50 दहम 500, यानी कि 5 रुपये। अब भाई 25 पैसे के कितने हो जाएंगे, तो आपको भी सर 25 पैसे के निकालेंगे तो ये कितना हो जाएगा आपका, तो ये 25 पैसे के आपके 7 रुपये हैं, तो भाई ये कितना हो जाएगा, तो 7 हैं तो कितना हो जाएगा, तो आपको भी सर ये आपका हो जाएगा 25 चौको होता है 100, यानी कि 4 सिक्के बराबर एक के, तो ये कितना हो जाएगा आप कहोगे सर 7 चौको 28, यानी कि 28 सिक्के आपके ये हो जाएंगे। कितने हो जाएंगे आप कहोगे सर 28 सिक्के, यानी कि 28 सिक्के यदि 25-25 पैसे के होंगे तो आपके उनके टोटल जो रुपए बनेंगे वो कितने बनेंगे भाई, 7 रुपए आपके बन जाएंगे। ठीक है, तो यहाँ से हमने सिक्के निकाल लिए 3 10 28 और मूल्य आपको दिए गए थे 3 5 7 के अनुपात में। अब क्या करना है, देखो अब आपसे कह रहा है कि आप हमसे पूछा कि तो बताइएगा कि 50 पैसे के सिक्कों की संख्या कितनी है। तो आपके पास टोटल सिक्के कितने, तो आप कहोगे सर मेरे पास जो सिक्के हैं इनको सभी को जोड़ देंगे तो 3 10 28, इनको जोड़ेंगे तो कितना हो जाएगा भाई 3 10 28, तो 10 20 10 30 8 38, 38 और 3 कितना हो जाएगा, तो आपको सर ये हो जाएगा 41। आपके पास टोटल सिक्के कितने, 41। वो कह रहे हैं नहीं, जो टोटल सिक्के हैं वो कितने, टोटल 615 हैं। तो 41 बराबर किसके भाई, 615 के। अब इसमें भाग देंगे तो कितनी बार जाएगा, तो आपको सर इसको भाग देंगे तो कितनी बार जाएगा, तो 41 का भाग देंगे तो 41 एकम 41, यहाँ पे बचेगा 20, तो ये कितना हो जाएगा 205। तो 5 41 पंचे कितना हो जाएगा 205। तो एक की वैल्यू कितनी आ गई 15। तो एक की वैल्यू जब 15 तो 50 पैसे के सिक्कों की संख्या कितनी है, तो आपको सर 50 पैसों के सिक्कों की संख्या तो 10 है। जब एक की वैल्यू 15 तो 10 की वैल्यू कितनी हो जाएगी, तो गुणा कर देंगे 15 की, तो 15 दामन कितना हो जाएगा भाई 150। कितना हो जाएगा 150। तो 50 पैसों के सिक्कों की संख्या कितनी हो जाएगी 150। ऑप्शन नंबर 20 क्वेश्चन का बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा। बात समझ में आ गई तो लाइक कर दो भाई, एक बार लाइक कर देंगे भाई एक बार, चलिएगा। तो 150 इस क्वेश्चन का बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 59। क्वेश्चन नंबर 59 है, 58 तक के आपके क्वेश्चन हो चुके हैं। आज का सेकंड लास्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 59। ये भी दोस्तों सेम क्वेश्चन है, अभी आपका जो बताया था 57 58 क्वेश्चन करवाया वैसा ही आपका ये भी क्वेश्चन है। देखो एक बॉक्स में क्या बोला है कि 25 पैसे के सिक्के हैं भाई, ठीक है, 25 पैसे के सिक्के हैं और 50 पैसे के सिक्के हैं और 2 रुपये के सिक्के हैं, ठीक है। कीमत टोटल 660 रुपये, ठीक है। कौन कौन से सिक्के हैं, तो आपको सर 25 पैसे के सिक्के हैं। कौन कौन से सिक्के हैं, तो आपको सर 25 पैसे के सिक्के हैं और आपका कह रहा है कि 50 पैसे के सिक्के हैं भाई, 50 पैसे के सिक्के हैं और आपका कह रहा है कि 2 रुपये के सिक्के हैं और कितने भाई 2 रुपये के सिक्के हैं। टोटल इनकी संख्या 660 है। सभी मूल्य वर्गों में सिक्कों की संख्या समान है। बॉक्स में 2 रुपये के सिक्कों की कुल संख्या ज्ञात कीजिए। हमें 2 रुपये के सिक्कों की संख्या बतानी है। अब आगे दोस्तों एक बात कही गई कि सभी मूल्य वर्गों की जो सिक्कों की संख्या वो कैसा समान है। सिक्कों की जो मूल्य वर्गों की संख्या वो कैसी है, समान है। तो यहाँ पे भी क्या करेंगे, सबसे पहले सिक्के लिख लेते हैं। यहाँ पे क्या लिख लेते हैं भाई, सिक्के लिख लेते हैं और यहाँ पे लिख लेते हैं मूल्य, ठीक है भाई। यहाँ पे क्या लिख लेते हैं, मूल्य लिख लेते हैं, ठीक है। सिक्कों की संख्या क्या बताइए, समान है। यहाँ पे हमें सिक्के नहीं पता है कि सिक्के कितने हैं। मान लेते हैं कि सिक्के जो भी होंगे अपने आप में समान होंगे। माना कि एक सिक्का यहाँ पे, एक सिक्का यहाँ इसका हो गया, एक सिक्का इसका हो गया।
25 एकम 25। भाई ऐसा करते हैं, यहाँ पे एक संख्या ना माने, एक संख्या ना मान के आप यहाँ पे ऐसा करो 4 संख्या मान लो। 4 संख्या मानेंगे तो उससे जानते हो क्या हो जाएगा, 25 चौको 100, तो ये भी आपका रुपए में इंटरचेंज हो जाएगा। 4 मानेंगे तो 50 चौको 200, ये भी आपका रुपए में इंटरचेंज हो जाएगा। और 2 रुपये तो मान लो ऑलरेडी है ही, ठीक है। तो इसका भाई क्या करेंगे, 4 मान लेते हैं। मान लिया कि 25 पैसे के सिक्कों की संख्या कितनी है भाई, 4 है। 4 मान ली भाई, 4 इसकी भी है, जब 4 इसकी भी है तो 4 50 पैसों की वो हो जाएगी, 4 इसकी भी हो जाएगी। तो ऐसा क्या है, सिक्कों की संख्या कैसी है, मूल वर्ग के सिक्कों की संख्या कैसी होगी, समान होगी। समान हो गई भाई। अब देखो 25 पैसे की यदि आपके पास 4 सिक्के हैं तो टोटल मूल्य कितना होगा, 25 चौको 100 यानी कि 1 रुपये हो जाएगा, 1 रुपये हो जाएगा। 50 पैसे के हैं तो कितना हो जाएगा, तो आपको सर मेरे पास 2 रुपये हो जाएंगे, क्योंकि 50 पैसा 50 पैसा मिलकर 1 रुपये बनाएगा, तो 50 सिक्के मिलकर कितने बनाएंगे, 2 रुपये, और 4 दूनी तो ये तो हो जाएगा आपका 8 रुपये। अब कह रहा है कि टोटल जो कीमत है वो ना 660 रुपये, तो टोटल कीमत आपकी कितनी है, तो आपको सर 2 1 3 और 8 3 कितना है, 11 है। आपकी टोटल कीमत कितनी है, 11 है। वो कह रहा है नहीं, जो टोटल कीमत है वो कितनी है, 660 है। टोटल कीमत कितनी है, वो कह रहा है कि 660 है। जब एक की कीमत 660 है तो 11 की कीमत 660 है, तो एक बराबर कितना हो जाएगा, तो 11 छिक्का 66, तो एक बराबर आ जाएगा 60। जब एक बराबर दोस्तों 60 आया तो हमसे पूछा कि बॉक्स में, हमसे क्या पूछा है, बॉक्स में 2 रुपए के सिक्कों की कुल संख्या कितनी है। तो भाई बताओ, बॉक्स में 2 रुपए वाले बॉक्स में पूछा है ना, 2 रुपए के, तो 2 रुपए का बॉक्स ये रहा, तो 2 रुपए वाले बॉक्स में सिक्कों की संख्या कितनी, तो आपको सर 4 है। जब एक बराबर 60 है तो 4 बराबर कितना हो जाएगा, तो इसमें 60 की गुणा कर देंगे तो 6 चौको 24 यानी कि 240 आ जाएगा। तो 2 रुपए के जो सिक्कों की संख्या वो कितनी है मेरे भाई, तो आपको सर 240 है। ऑप्शन नंबर ए इस क्वेश्चन का बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा। 240 रुपये जो कुल संख्या है वो 2 रुपये के सिक्कों की निकल के आ जाएगी। ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा। उम्मीद करते हैं सभी को समझ में आ चुका होगा। अगला क्वेश्चन है आज का अंतिम और लास्ट क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर 60। और भाई बाकी के जो शेष क्वेश्चन बचे हैं आपके 20 क्वेश्चन और बचे हैं, वो कल हम इस चैप्टर को कंप्लीट कर लेंगे। तो ratio and proportion chapter आपका कल कंप्लीट हो जाएगा। चलिएगा भाई क्वेश्चन नंबर 60 ये रहा। सेम क्वेश्चन है जैसा भी दोस्तों हमने पिछला क्वेश्चन किया था। कह रहा है कि एक थैले में 2:3:5 के अनुपात में 50 पैसे और आपके 25 पैसे और 20 पैसे के सिक्के हैं, ठीक है। कितने कितने के भी 50 पैसा है, 25 है और 20 है। तो लिख लेंगे भाई कितना है भाई आपको सिर्फ 50 पैसे हैं और आपका 25 पैसे के सिक्के हैं और आपके 20 पैसे के सिक्के हैं, ठीक है भाई। यहाँ पे पैसे हैं तो पी लिख देते हैं, ठीक है भाई, पैसों में दिया गया है। अब इनकी टोटल राशि कितनी हुई, 550 है। 50 पैसों के सिक्के, इनके भी आपके अनुपात कितने दिए, 2 3 और 5 के अनुपात में सिक्कों की संख्या है। तो यहाँ पर भी सिक्के कितने हैं भाई, आपको भी सिक्कों का यहाँ पे हमें रेशियो दिया गया, तो यहाँ पे लिख लेंगे सिक्के और यहाँ से निकालेंगे इसका मूल्य। तो यहाँ से क्या निकालेंगे इसका मूल्य, सिक्के किस तरह रेशियो में, तो आपको सर 2 3 और 5 के रेशियो में। अब आप ये बताओ 50 पैसे के यदि आपके पास 2 सिक्के हैं, यदि आपके पास 50 पैसे के 2 सिक्के हैं तो कितना रुपये हो जाएगा, तो आपको सर 1 रुपये हो जाएगा। और 25 तिया 75 है तो आपके पास 75 पैसे हो जाएंगे, तो आपको सर इसको हम 0.75 में लिख लेंगे भाई। और ये 20 25 100 हो जाएगा, तो यानी कि 20 पैसे के कितने, तो आपको सर इसका भी कितना आ जाएगा, ये भी आपका 1 रुपये आ जाएगा, क्योंकि 20 25 100 हो जाएगा तो ये भी आपका 1 रुपये हो जाएगा। क्लियर। अब आपके पास टोटल मूल्य कितना है, तो टोटल मूल्य निकालेंगे तो इन सभी को जोड़ देंगे, तो टोटल मूल्य कितना है, एक ये एक ये, तो आपके साथ 2.75 रुपये, 2.75 का मूल्य आ गया। वो कह रहा है नहीं, जो टोटल राशि है ना वो कितनी है, 550 है, यानी कि जो टोटल राशि है वो कितनी है, वो कह रहा है टोटल राशि 550 है। तो 200.75 बराबर किसके, 550 के, तो ये हो जाएगा 550 बटे 2.75। दशमलव हटाएंगे तो यहाँ से 2 जीरो ऊपर आ जाएंगे, 1 0 2 0। भाई काटेंगे इसको, काटेंगे इसको, इससे किसके से काटेंगे भाई, इसको काट देंगे, 5 से काटेंगे इसको, तो 5 25 हो जाएगा। तो आप इसको ऐसा करो, इसको काटेंगे भाई 11 से नहीं कटेगा, 11 से नहीं कटेगा, 27 से काट, 25 से काटेंगे, 25 से काट दो इसको भाई, 25 से काटेंगे तो 25 एकम 25, 2 बचेगा, 25 एकम 25। इसको काटेंगे 25 से तो कितनी बार कटेगा, 25 दूनी 50, 5 बचेगा, फिर आपका हो जाएगा 25 दूनी 50, 2 जीरो आ जाएंगे। तो भाई 11 से फिर से कटेगा तो 11 दूनी कितनी हो जाएगा 22, और यहाँ पे आ जाएगा 200। तो एक बराबर कितना आया भाई, एक बराबर आ गया है 200 के। जब एक बराबर कितना आया, एक बराबर आ गया 200 के। तो हमसे क्या पूछा है कि बताइएगा कि 50 पैसे के सिक्के और 20 पैसे के सिक्कों के बीच धनराशियों का अंतर कितना है। किसके किसके भी, 50 पैसे के बीच का, और किसका पूछा भाई, 20 पैसे के सिक्कों के बीच का भाई निकालेंगे। तो भाई इसका अंतर कितना है, तो इसका भी सिक्के कितने हैं, 2 हैं, इसके सिक्के कितने हैं, 5 हैं। जब एक बराबर 200 तो 2 बराबर कितना हो जाएगा, तो आपको सर 2 दूनी कितना हो जाएगा, 400। अच्छा, धनराशियों के बीच का अंतर पूछा भाई, भाई सिक्कों के बीच का अंतर नहीं पूछा, हमसे क्या पूछा, धनराशियों के बीच का अंतर। तो धनराशि कितनी है भाई, अब भाई इसकी धनराशि कितनी है, 1 रुपये भाई। हमसे धनराशियों के बीच का अंतर पूछा भाई, ठीक है, धनराशियों के बीच का अंतर। तो इसकी धनराशि कितने रुपए है, इसकी धनराशि 1 रुपये, इसकी भी 1 रुपये, तो इनके बीच का अंतर कितना है, तो आपको सर इनके बीच का अंतर तो 0 आ रहा है, इनके बीच का अंतर कितना है, 0 है। तो जब 0 आ रहा है अंतर, तो भाई 0 की गुणा चाहे जितने में कर दो तो वो संख्या कैसी हो जाएगी भाई, 0 ही हो जाएगी। तो भाई आप कहोगे सर कि 20 पैसे और 50 पैसे के जो बीच की धनराशि है इनके बीच का अंतर कितना है भाई, 0 है। तो ऑप्शन नंबर डी इस क्वेश्चन का बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा, 0 ही आएगा। क्यों? क्योंकि इनकी धनराशि कितनी है, 1 रुपये है 50 पैसे की, 20 पैसे का मूल्य कितना है भाई, इसका भी 1 रुपये आ रहा है। जब 1 रुपये और 1 रुपये के बीच का अंतर किसका है भाई, 0 का है, तो 0 का भाई अंतर कितना आएगा, 200 है, तो 0 की गुणा 200 में करोगे तो भाई 0 ही हो जाएगा। तो क्या हो जाएगा भाई, ऑप्शन नंबर डी इस क्वेश्चन का बिल्कुल सही जवाब है कि 20 पैसे 50 पैसे के बीच के धनराशियों का अंतर 0 हो जाएगा, यानी कि 0। क्लियर। तो भाई ये थे दोस्तों हमारे टोटल 60 क्वेश्चन, लगभग 1 घंटे 20 मिनट की क्लास हुई, जिसमें दोस्तों ये चैप्टर हमारा आज से थोड़े से क्वेश्चन और बचे तो 60 क्वेश्चन हमारे कंप्लीट हो गए हैं, बाकी के 20 क्वेश्चन और शेष हैं तो वो कल कंप्लीट कर लेंगे हम लोग, ठीक है भाई। तो कल इसकी अंतिम क्लास होगी और कल से बाद एक नया चैप्टर स्टार्ट करेंगे मैथ में, ठीक है। तो आज का सेशन कैसा लगा है, बातें समझ में आई या नहीं तो कमेंट करके ज़रूर बताना। वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक कर देना, अपने दोस्तों के साथ में शेयर कर देना और चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑन कर लेना ताकि डेली क्लासेस का नोटिफिकेशन आपको सही समय पर मिल सके। तो चलिएगा दोस्तों, सभी को धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।